नमस्कार दोस्तों, रोहित है। दोस्तों, आज आप लोगों ने ऑल इंडिया टेस्ट दिया होगा और ये उसी का एनालिसिस पार्ट है। Before we start our discussion I will have few points, कुछ वर्ड ऑफ एडवाइस रहेंगे, आपको ठीक लगे तो उसको फॉलो करिएगा, नहीं तो आपकी मर्जी। देखिए, बहुत लोग ऐसे हैं कि जो पिछली बार एग्जाम हुआ तो आप उसमें पाए होंगे कि बहुत लोग का नंबर है 100 से 105 के बीच में, कट ऑफ गया है 113। मेरा दो तीन सलाह है कि क्या बहुत अंतर है क्या 105 और 113 में? बहुत अंतर नहीं है। आप दो महीना तीन महीना पढ़ के बहुत अंतर क्रिएट कर लेंगे क्या? नहीं कर सकते हैं। तो 105 या 100 से 103 के बीच में जिसका नंबर है और 113 में अंतर क्या है? अंतर दो चीज़ों का है, आप पेपर को एनालाइज करिएगा। अगर आप ये सोचते हैं कि नॉलेज को बढ़ा लेंगे, गलत है। 113 वाला ऐसा कोई तोप तो है नहीं, नेगेटिव मार्किंग भी नहीं था, तो भाई का तुक्का भी कुछ लहा, हो सकता है आपका तुक्का नहीं लहा। पर अगर हम लोग अपने इस आर्गुमेंट को इस बेसिस पर मान के चलते हैं कि हमारा तुक्का नहीं लहा इसलिए हम आउट हैं, तो ये बहुत जायज़ नहीं है। मेरा दो सलाह है कि अगर आप एनालिसिस करेंगे तो आप देखेंगे कि दो चीज़ की कमी रही होगी, एक प्रैक्टिस की कमी रही होगी और दूसरा एग्जाम में टेम्परामेंट का कमी हुआ होगा। एग्जाम में आता हुआ आपने गलत कर दिया और the moment you have done that you are out. जो 113 नंबर लेकर आया है उसका आता हुआ क्वेश्चन आप देखेंगे कि 2 से 3 गलत हुआ है और आपका आता हुआ क्वेश्चन 5 से 6 गलत हुआ होगा, मिनिमम हम बोल रहे हैं। तो हम लोग अगर इन दोनों चीजों पर कमांड कर लेते हैं तो हम आसानी से 120 के आसपास स्कोर कर सकते हैं। देखिए, प्रैक्टिस के लिए हमेशा दो चीज का ध्यान रखना होगा। एक, प्रैक्टिस को फोकस करिएगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर, और दूसरा कोई भी एक टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लीजिए। वो हम नहीं बोल रहे हैं कि BCW का ही ज्वाइन करिए, जो टेस्ट आपको उचित लगता है उसको मार्केट से खरीद लीजिए, ऑनलाइन उसका एग्जाम दीजिए। पर क्वेश्चन का जो क्वालिटी क्वेश्चन होना चाहिए, क्योंकि देखिए अगर क्वालिटी क्वेश्चन आप नहीं अटेम्प्ट करेंगे तो आप दस हज़ार क्वेश्चन बना के गए, वो दस हज़ार एक क्वेश्चन पूछ देगा, आप फंस गए। क्वालिटी क्वेश्चन जो भी मार्केट में बढ़िया आपको लगता है एक्स वाई जेड का, आप उसका खरीद के जरूर अटेम्प्ट करिएगा। एग्जाम में टेम्परामेंट कैसे इंप्रूव करें? अमूमन आप देखते हैं कि आप अगर एक साल या दो साल तैयारी कर चुके हैं तो हम लोग बोलते हैं कि ठीक है घर पे बैठ के दे देंगे। तो जब घर पे आप बैठ के एग्जाम को देते हैं तो एग्जाम का प्रेशर क्रिएट नहीं होता है। हम लोग क्या करते हैं कि डेढ़ सौ क्वेश्चन को बैठ के एक बार में पचास बना लिया, फिर पचास बना लिया, फिर पचास बना लिया, तो दिमाग थका नहीं। जब दिमाग थका नहीं तो आप एग्जाम में जो जो थकावट के चलते, जो एग्जाम में माइंड टायरिंग के चलते जो आप गलत करते हैं वो नहीं गलत कर पाते हैं। तो हमेशा भी एक बार में बैठ के डेढ़ सौ क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिएगा, टाइम बाउंड मैनर में अटेम्प्ट करिएगा। तो उसके लिए है कि कोई भी आज के डेट में ऑनलाइन टेस्ट मेरा ही नहीं, एक्स वाई जेड जो भी कोचिंग आपको मन करे उसका आप टेस्ट से ज्वाइन कर लीजिएगा, या अगर नहीं ज्वाइन करना है तो क्वेश्चन को प्रिंट आउट कर लीजिएगा, बढ़िया क्वेश्चन को घर पे बैठ के अटेम्प्ट कर लीजिएगा। ऑनलाइन दीजिएगा तो उसमें है कि आपको रैंकिंग वगैरह मिल जाएगा, बाकी एकदम आपकी मर्जी है, आप पर निर्भर करता है। देखिए हम लोग जो पी वाई क्यू वाला सेगमेंट है इसके लिए कुछ किए हैं, किए इन द सेंस है कि अगर आप देखिएगा कि 20 से 25% क्वेश्चन BPSC में वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को रिपीट कर देता है, उसको घुमा फिरा कर पूछ लेता है। पर आयोग कमीशन क्या है कि बहुत गलत गलत आंसर देता है। हाल में अगर आप देखे होंगे कि एएओ का एग्जाम हुआ, हेडमास्टर का एग्जाम हुआ, सीडीपीओ का एग्जाम हुआ, district art and culture officer का एग्जाम हुआ, तो हम लोगों ने डिसाइड किया है कि जितना BPSC का एग्जाम हुआ है वो तो ठीक है, पर ये सब जो एग्जाम हुए हैं जो BPSC ने कंडक्ट किया है और क्वेश्चंस बड़े अच्छे हैं, हम लोग इन एग्जाम्स के भी क्वेश्चंस को लिए हैं। और हमको लगता है कि 8 जनवरी के आसपास तक आपको मार्केट में एक बुक मिल जाएगा BPSC Concept Wallah का, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का बुक रहेगा वो कंप्लीटली ऑफिशियल आंसर की पे हम लोगों ने बनाया है, ताकि अगर मानते हैं कि हमको लगता है कि इसका आंसर बॉम्बे होना चाहिए but the commission has gone in the final key with the E, तो हम लोग लिखे हैं कि इसका कायदे से बॉम्बे होना चाहिए बट कमीशन ने ई दिया है ताकि बच्चे को कोई दिक्कत नहीं हो। पहली बात ये, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस वाला कोई भी अगर आपको हमारा बुक नहीं पसंद है, कोई भी एक्स वाई जेड खरीदिएगा, उसका जरूर बनाइएगा, उसको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, ठीक है। हम लोग का करंट अफेयर्स का भी एक बुकलेट लेकर आ रहे हैं, इसलिए लेकर आ रहे हैं कि पिछली बार हम लोग आप देखे होंगे कि लोग करंट अफेयर्स को लेकर बहुत पैनिक कर जाता है। उस बुकलेट में नेशनल करंट अफेयर्स भी रहेगा और बिहार करंट अफेयर्स भी रहेगा। पर हम लोग से ये मत उम्मीद करिएगा कि जितना भी कचड़ा पचड़ा मुख्यमंत्री जी कहाँ गए, क्या उद्घाटन किए, ये सब हम लोग नहीं डालेंगे। जो भी ऑफिशियल उनके हैंडल से आया होगा, जो भी ऑफिशियल पीआईबी से आया होगा, केवल वही डालेंगे। तो इस बुक में दोनों चीज़ रहेगा, बिहार करंट अफेयर और नेशनल करंट अफेयर्स भी रहेगा। Let us start. पहला क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट है? ये बहुत इंपॉर्टेंट इन द सेंस है कि अभी में हाल में बिहार निकाय चुनाव हुआ। जो निकाय चुनाव हुआ इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण चेंज किया गया कि जो मेयर और डिप्टी मेयर होते थे उनका चुनाव पहली बार डायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू किया गया है। Direct election in the sense that कि पहले क्या था कि हम लोग वार्ड परिषद को चुनते थे। मानते हैं कि आपके शहर में आप 100 वार्ड परिषद हैं, इस 100 वार्ड परिषद जो है मिलकर अपना मेयर और डिप्टी मेयर चुनते थे। पर आपके जहन में क्वेश्चन आना चाहिए कि आखिर में सरकार ने ऐसा चेंजेस क्यों किया, क्यों डायरेक्ट इलेक्शन किया। अब क्या है कि शहर का जो लोग हैं डायरेक्ट जो है मेयर और उप मेयर का चुनाव जो है उसको डायरेक्टली वोट किए हैं शहर के जितने लोग हैं। कितने म्युनिसिपैलिटी में चुनाव हुआ? 224 म्युनिसिपैलिटी में चुनाव हुआ। पर why the government has made this changes? तो दिक्कत क्या होता था कि जो मेयर और जो उप, उप महापौर होते थे ये 100 का खरीदारी लगता था।
एक वार्ड परिषद बोले कि हमको 4 लाख रुपया दो, दूसरा कहे कि 5 लाख रुपया दो, रेट खोल के बैठ गया था, जैसे लड़का दुल्हा का रेट खुलता है तो रेट खोल के बैठा हुआ था, तो इससे लोकतंत्र कमजोर होती है। तो सरकार ने डिसाइड किया कि let us throw this system out and let the people choose the directly their mayor or the deputy mayor. This is a very good step in the very, it has been, it, it is a phenomenal step by the government. पर ये जो म्युनिसिपैलिटी की जो चुनाव होती है, दो तीन चीज आप ध्यान से देखिए। म्युनिसिपैलिटी की जो चुनाव है, तो इस म्युनिसिपैलिटी का चुनाव के लिए कुछ ना कुछ तो प्रावधान रहता होगा। तो इसके लिए बिहार म्युनिसिपल एक्ट है। बिहार म्युनिसिपल एक्ट 2007 को सरकार ने अमेंड किया and by the amendment they have made the election of the mayor and the deputy mayor a direct election. Can be a probable question in your examination. दूसरा महत्वपूर्ण बात यह है कि जो चुनाव हुआ वो कितने चरण में हुआ? दो चरण में हुआ, दो फेज में हुआ। तीसरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये है कि इस चुनाव में रिजर्वेशन का क्या प्रावधान है? रिजर्वेशन कुछ है? मुख्यमंत्री जी महिला सशक्तिकरण को लेकर बहुत ही सतर्क रहते हैं, सजग रहते हैं। 50% महिलाओं को आरक्षण है, 16% शेड्यूल्ड कास्ट को आरक्षण है और 1% शेड्यूल्ड ट्राइब को आरक्षण है। मेरे दोस्त ये बताइए कि बिहार में कितने असेंबली सीट हैं? 243। कितने सीट शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए रिजर्व हैं? 2 शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए रिजर्व हैं। कौन कौन सीट? एक है कटोरिया और दूसरा कौन है? मनिहारी। कटोरिया कौन सा जिला? बांका। और मनिहारी कौन सा जिला? कटिहार। ये दोनों सीट असेंबली में हम बता रहे हैं कि रिजर्व हैं शेड्यूल ट्राइब के लिए। ये जो म्युनिसिपैलिटी का चुनाव हुआ, इसको कौन चुनाव करवाया? चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ना, जो दिल्ली में बैठता है। खत्म आदमी। ये जो इलेक्शन कमीशन है ये चुनाव किसका करता है? प्रेसिडेंट का करता है, वाइस प्रेसिडेंट का करता है, स्टेट असेंबली इलेक्शन का करता है और लोकसभा का चुनाव करता है। इसके लिए 243 के के तहत संवैधानिक निकाय का निर्माण हुआ है, जिसको आप स्टेट इलेक्शन कमीशन कहते हैं। और स्टेट इलेक्शन कमीशन म्युनिसिपैलिटी का चुनाव कराता है राज्यों में। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर भी बिहार के कौन हैं? एच आर श्रीनिवास जो हैं chief electoral officer of the Bihar हैं। और दो तीन चीज, क्या स्टेट इलेक्शन कमीशन एक संवैधानिक निकाय है? बिल्कुल है। कैसे है? 243 के के तहत है, संविधान में मेंशन्ड है, इसलिए एक संवैधानिक निकाय है। दूसरा महत्वपूर्ण चीज ये हो जा रहा है कि इसका निर्माण कैसे होता है। अगर आपको पता है कि सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लाया जाता है पंचायती राज व्यवस्था का निर्माण के लिए। जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट कब आता है? उन्नीस सौ बिरानवे में आता है। कब इंप्लीमेंट किया जाता है? उन्नीस सौ तिरानवे से इंप्लीमेंट किया जा रहा है।
अब देखिए, इसी के तहत स्टेट इलेक्शन कमीशन का निर्माण होता है कि जो कि म्युनिसिपैलिटी नगर निकाय का चुनाव कराएंगे, मुखिया वगैरह का चुनाव, चुनाव कराएंगे। But does this state election commission, since it is a constitutional body, तो स्टेट इलेक्शन कमीशन पूरी इंडिपेंडेंट रूप से काम करता है क्या? नहीं। इसका अपॉइंटमेंट कौन करता है? राज्यपाल महोदय करते हैं। राज्यपाल महोदय करते हैं तो राज्यपाल किसका है? जिसका केंद्र में सरकार है। तो लोगों का ये कहना है, जो अपोजिट पार्टी के लोग हैं उनका क्रिटिसिज्म ये होता है कि स्टेट इलेक्शन कमीशन है तो संवैधानिक निकाय, but it is not acting in an impartial manner. ये जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है, इसको अगर मानते हैं कि हटाना है तो कैसे हटाएंगे? जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उसको हटाना इतना आसान नहीं होता है। संविधान उस केस में बहुत रिजिड हो जाता है जो भी संवैधानिक निकाय होता है। इसलिए ये जो हटेंगे उसी तरह से हटेंगे जैसे हाईकोर्ट का जज को हटाया जाता है। He can be removed in the manner as it is done for the removal of the high court जज। दूसरा महत्वपूर्ण चीज ये है, इनको हटाने का प्रावधान किसमें है? आर्टिकल नंबर 243 के क्लॉज नंबर 2 में इनको हटाने का प्रावधान है कि he can be removed in the manner of the high court जज। अब दो तीन चीज बताइए, ये जो है इनको इंपीच किया जाएगा कि हटाया जाएगा? अब थोड़ा सा टेक्निकल हम लोग बात कर रहे हैं पर कर लेते हैं। देखिए, इंपीचमेंट जो वर्ड है केवल बॉस के लिए है। बॉस कौन है? राष्ट्रपति जी हैं। राष्ट्रपति का इंपीचमेंट होता है, बाकी जितने लोग हैं, हाई कोर्ट के जज, सुप्रीम कोर्ट के जज, C A G, T A G, X Y Z, फलाना ढिमकाना, ये सारे लोग रिमूव होंगे। ये लोग इंपीच नहीं होंगे, ये सारे लोग रिमूव होंगे। क्यों? क्योंकि they are appointed under the signature of what? They are appointed by the signature of the राष्ट्रपति। पर ये जो रिमूवल होगा वो टफ रूप से रिमूवल होगा, पर इंपीचमेंट नहीं होगा। इंपीचमेंट केवल बॉस का होता है, केवल राष्ट्रपति महोदय का होता है। They can be remove, they can be removed in a very tough manner. हो सकता है कि पार्लियामेंट से पास करना होगा, पार्लियामेंट में बहुत डिफरेंट क्लॉज होता है, 50% प्रेजेंट है, ये है, 2/3, ये वो सब चीज होगा, पर इनको जो रिमूवल होगा उस पर साइन जो होगा राष्ट्रपति महोदय का होगा। पर क्यों? क्योंकि इनकी जो नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति महोदय करते हैं। चूंकि आपको नियुक्त करने वाला एक बॉडी है तो वही उसी को पावर है हटाने का, hence they can be removed. तो ये टेक्निकल चीज है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि जो भी लोग हैं इनको हटाया जाता है बाय द प्रेसिडेंट, वो तरीका बहुत टफ है पर इनको हटाया जाता है। पर ये बताइए कि ये जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है ये बहुत इंपार्शियल रूप में नहीं काम कर सकते हैं, थोड़ा सा पार्शियलिटी करते हैं। पर इसको हटाने के लिए मेंस में अगर आप देखेंगे कि सेकेंड एआरसी का रिकमेंडेशन है, कहता है कि जो भी आप स्टेट इलेक्शन कमिश्नर चुन कर चूज करते हैं उसको एक कॉलेजियम के थ्रू गवर्नर साहब अपॉइंट करें। वो मेंस में आप इसको कोट कर सकते हैं। वो कॉलेजियम में कौन-कौन हो? मुख्यमंत्री जी हों, Leader of opposition legislative assembly हूं और स्पीकर लेजिस्लेटिव असेंबली हूं। भाई मुख्यमंत्री जी सत्ताधारी दल के हैं, leader of opposition legislative assembly उसके हैं और स्पीकर लोग लेजिस्लेटिव असेंबली हैं। तो ये कॉलेजियम रिकमेंड करे और इस कॉलेजियम के बाद स्टेट इलेक्शन कमिश्नर चुना जाए तो उसके तहत क्या होगा कि सबकी सहमति रहेगी और लोकतंत्र सहमति का खेल है, लोकतंत्र विश्वास का खेल है। तो उसके बाद जो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर चूज किए जाएंगे, हो सकता है कि अच्छे व्यक्ति को चूज किए जाएंगे। इतना चीज़ को भी रखते हैं। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently conducted Bihar municipality election was held in how many phases? Just now I explained it was held in the two phase. Can be a probable question. Which article of the Indian Constitution provides the power and the response? Article 243 के अभी हमने आपको ऊपर बताया है। While traveling on a bus, when the bus driver abruptly applies the brake, हम लोग अगर बस में चल रहे हैं तो देखते हैं कि अगर अचानक वो धक्का मार दिया तो हम लोग आगे सरक जाते हैं। We tend to fall. क्यों? This can be explained by the Newton's first law of the motion. What is this Newton's first law of the motion? यार आम दिनचर्या में भी आप देखते होंगे the first law of the Newton's motion is called as the law of inertia. क्या कहता है law of inertia? Law of inertia ये कहता है a body in a body at rest will try to remain in the rest, a body in the motion will try to remain in the motion until or unless some external force is applied to it. तो इस लॉ को अगर आप देखें कि अगर गाड़ी चल रही है तो ये बॉडी इसके टच में है, तो body will try to be in the motion, motion में है तो मोशन में ही रहेगा। जैसे आपने ब्रेक को लगा दिया तो आपने उस मोशन को अवरुद्ध कर दिया, तो बॉडी क्या हो गया, वो तो मोशन में था, आपने उसको रोक दिया। तो जब एक्सटर्नल फोर्स लगता है तो उस मोशन के कारण वो डिस्टर्ब हो रहा है, तो it tends to fall down. Simple सा उदाहरण है। अभी ठंडा का मौसम है, सुबह में आपको उठने का आदत नहीं है, बॉडी कहां पर है, रेस्ट में है। Body will try to be in the state of the rest until or unless some external force is applied to this. Until or unless आपकी मम्मी आकर आपको एक्सटर्नल फोर्स के रूप में ये कहती हैं कि अगर ऐसे पढ़ोगे ना तो बहुत ज़्यादा चांस है कि आईपीएस बन जाओगे, एकदम बारह एक बजे सो के उठना, आईपीएस बन जाओगे। ये जो माता जी का ताना है ये क्या है, एक्सटर्नल फोर्स है। उस एक्सटर्नल फोर्स के कारण क्या हो गया, बॉडी रेस्ट में ही रहना चाह रहा था इस सर्दी में, पर जो माता जी का ताना आया तो बॉडी को क्या कर दिया, मोशन में लाके आ गया। दिस ताना इज द एक्सटर्नल फोर्स। यही लॉ ऑफ इनर्शिया है, यही न्यूटन्स का first law of the motion है। न्यूटन्स का सेकेंड लॉ ऑफ मोशन क्या है, फोर्स बराबर मास इनटू एक्सेलरेशन। न्यूटन्स का थर्ड लॉ ऑफ मोशन क्या है, न्यूटन्स का थर्ड लॉ ऑफ मोशन ये कहता है कि every body has the equal and opposite reaction, जो रिकॉइलिंग ऑफ गन्स वगैरह में आपको फेनोमेनन एक्सप्लेन हो जाता है। Let us move to the next question.
This river is mentioned in the superlative terms in the ancient. ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, can be a probable question in your examination. The correct answer is Saraswati. Saraswati नदी का जिक्र है। देखिए अगर ऋग्वेद को देखेंगे ना, तो अगर वैदिक काल को देखेंगे तो वैदिक काल बेसिकली 1500 से 600 बीसी के आसपास ही वैदिक काल है। हम लोग अपने स्टडी के रूप में इसी को लेंगे। अगर आप देखिएगा कि इसको और तोड़िएगा तो आप देखिएगा कि 1500 से 1000 बीसी जो है इसको आप कहते हैं अर्ली वैदिक काल। 1000 बीसी से जो 600 बीसी है इसको हम लोग कहते हैं कि लेटर वैदिक काल। अर्ली वैदिक काल basically deals with the Rigveda. जितने और वेद आए, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ये सब लेटर वैदिक काल में हैं। जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद दो तीन चीज की बात करता है। ऋग्वेद बहुत ही अच्छा है इन द सेंस दैट पहला हम लोग इसमें देखते हैं, इसमें एक नदी की ये बात करता है, उस नदी का नाम है नदीतमा। नदीतमा का मतलब होता है प्योरेस्ट ऑफ ऑल नदी, सबसे नदी में प्योरेस्ट है। किसके बारे में है? सरस्वती नदी का जिक्र किया गया है। It is the purest of all नदी। अब ऋग्वेद में हम आपसे एक क्वेश्चन ये पूछ दे कि ये बताइए कि सबसे ज्यादा किस जानवर का जिक्र है। बहुत लोग जो है इसमें काऊ मार के आ जाएंगे, पर जैसे आप काऊ मारते हैं गलत हो गए। सबसे ज्यादा अगर कोई जानवर का जिक्र है तो वो है हॉर्स। 215 बार हॉर्स का जिक्र है और उनचालीस मर्तबा ज्यादा जिक्र है। 215 माइनस उनचालीस करेंगे तो काऊ का जिक्र है। तो maximum number of the times the horse has been described in the Rigveda. तो मेरा ये कहना है कि जो ऋग्वेद है वो इतना फेमस क्यों है? अगर आप दयानंद सरस्वती को देखते हैं तो दयानंद सरस्वती क्या कहते हैं? दयानंद सरस्वती का एक ही कहना है, go back to the Vedas. The moment Dayanand Saraswati says goes, go back to the Veda, he by default means go back to the Rig Veda. It means he is talking about go back to the early Vedic period, not go back to the later Vedic period. Later Vedic period में थोड़ा सा आप उसमें मिश्रण देखते हैं, ये प्योर है, it is in the purest form, ये एकदम प्योर है। कैसे प्योर है? Why he says go, go back to the early Vedic काल और go back to the Rigveda? इसलिए वो कहते हैं go back to the Rigveda क्योंकि वेदा में अगर आप ऋग्वैदिक काल में देखेंगे तो औरतों की स्थिति बहुत अच्छी है, वीमेन की स्थिति बहुत अच्छी है। अगर आप उस समय के काल, तो आप बोलेंगे कि हम कैसे मान लें कि बहुत अच्छी स्थिति है, तो आप अगर ऋग्वैदिक में जो मंत्र देखेंगे उसमें बहुत ऐसे मंत्र हैं जो गार्गी ने हाइम जो मंत्र है उसको गार्गी ने जॉट डाउन किया है। इसका मतलब कि महिलाओं को पढ़ने का अधिकार है, महिलाओं, महिलाएं इतनी अच्छे पोजीशंस में हैं कि their creation is being inculcated in the Rigvedic rituals और ऋग्वैदिक हाइम्स। तो हम लोग, हमने सब्सटेंशिएट कर दिया। ऋग्वैदिक में अगस्त्य मुनि और लोपमुद्रा जो उनकी पत्नी है उनके बीच के डिस्कशन का जिक्र है। इसका मतलब कि औरतों को डिस्कशन में पार्ट लेने का अधिकार था, औरतों के विचारों को तरजीह दिया जाता था। इसका मतलब कि ऋग्वैदिक सिस्टम में औरतों का सशक्तिकरण था, औरतें मजबूत स्थिति में थी, औरतों को डिसीजन मेकिंग पार्ट में जगह मिलता था। इट मीन्स ऋग्वैदिक काल में स्थिति औरतों की बहुत अच्छी है। ऋग्वैदिक काल में ही आप ऋग्वेद में कुंभ का भी जिक्र है। Kumbh has been mentioned in the Rigvedic काल। जो डीएवी के लोग हैं वो ज़्यादा रिलेट कर पाएंगे, जो डीएवी स्कूल से पढ़े हैं। वहाँ पे प्रतिदिन हवन होता है। जो हवन होता है उसमें आप क्या देखते हैं, कौन सा मंत्र पढ़ता है? गायत्री मंत्र पढ़ता है। गायत्री मंत्र का जिक्र कहाँ है? ऋग्वेद में जिक्र है। गायत्री मंत्र किसको डेडिकेटेड है? सूर्य भगवान को डेडिकेटेड है। अब ध्यान से देखिए, छठ इतना इंटरनेशनल फेस्टिवल क्यों बन पाया कि छठ में करप्शन कुछ नहीं है। करप्शन इन द सेंस है कि छठ किसको डेडिकेटेड है? सूर्य भगवान को डेडिकेटेड है। सूर्य भगवान का जिक्र किसमें है? ऋग्वैदिक सिस्टम में जिक्र है। ऋग्वैदिक बहुत purest form of the Hinduism है, इसलिए छठ के केस में आप देखते हैं कि Chhath is an international festival, पवित्र फेस्टिवल, बिकॉज इट इज डेडिकेटेड और इट इज इसकी पूजा की जो अर्चना की जो पूजा की पद्धति है वो ऋग्वैदिक रिचुअल्स के हिसाब से है, जो कि सबसे पवित्र फॉर्म ऑफ द हिंदुइज्म है। आप देखते हैं कि ऋग्वैदिक काल वगैरह में आइडल वर्शिप नहीं है। ऋग्वैदिक काल में नेचुरल फोर्स का वर्शिप है, उसमें भी सूर्य भगवान का बेसिकली वर्शिप हो रहा है। इसका मतलब कि the Chhath is very close to the Rigvedic system. अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले, अगर क्वेश्चन बना ले Chhath is close to what, आप गलती कर सकते हैं। It is very close to the Rigvedic system, Rigvedic rituals. मेरा एक और आपसे प्रश्न है, बीच बीच में कभी जब कहा जाता है कि सत्यमेव जयते, सत्य की ही विजय होगी। सत्यमेव जयते जो है कहां पर मेंशन्ड है? Satyameva Jayate is mentioned in the Mundaka Upanishad. This Mundaka Upanishad is the embedded in which Veda? It is embedded in the Atharva Veda, my dear friends. इस चीज को ध्यान रखिएगा। ऋग्वेद में ही वर्ण सिस्टम के बारे में मेंशन्ड है। देखिए वर्ण सिस्टम में कोई दोष नहीं है। दस जो टेंथ मंडल ऑफ द ऋग्वैदिक सिस्टम है वहां पे वर्ण सिस्टम की है, वर्ण व्यवस्था का जिक्र है। कास्ट सिस्टम में प्रॉब्लम है, वर्ण सिस्टम में कोई प्रॉब्लम नहीं है। वर्ण सिस्टम में हम लोग क्या कहते हैं? ब्राह्मण है, क्षत्रिय है, वैश्य है, शूद्र है। तो कोई भी व्यक्ति ब्राह्मण हो सकता है, जिसका काम पढ़ने पढ़ाने वाला काम है वो ब्राह्मण हो सकता है। जो अभी आर्मी के लोग हैं वो क्या हैं? वो राजपूत ही केवल क्षत्रिय नहीं है। जो भी लड़ रहा है, झगड़ रहा है, वो क्षत्रिय सिस्टम में, क्षत्रिय वर्ण में फॉल कर जाएगा। जो भी ट्रेड कर रहा है, व्यवसाय कर रहा है, अगर राजपूत है, ब्राह्मण है और अगर वो ट्रेडिंग के बिजनेस में है, दुकान चला रहा है, तो उसको आप वैश्य सिस्टम में डाल सकते हैं। जो भी खेतीहर है, मजदूर है, उसको आप शूद्र सिस्टम में डाल सकते हैं। तो it means there is no problem when it comes to the varnashram व्यवस्था। It the problematic system is the caste व्यवस्था, which is not mentioned in the Rigveda. Rigveda talks about the varnashram system, it talks about the varna system which is mentioned in the tenth mandal of the Rigveda, my dear friends. एक और है, अभी हमने सेवेंथ जो मंडल है ऋग्वेद में, उसमें बैटल ऑफ दस बैटल ऑफ टेन किंग्स का जिक्र है। And this battle of ten king is the first recorded battle in the Indian history. पहला रिकॉर्डेड बैटल है, रामायण रिकॉर्डेड बैटल नहीं है, महाभारत से भी पहले रिकॉर्डेड बैटल जो है वो बैटल ऑफ दशराजन्य है, जो बैटल ऑफ टेन किंग्स होता है। इसमें आप देखते हैं कि एक राजा सुदास हैं जिनके नाम पर भरत है, भरत किंगडम में तो राजा सुदास का विजय होता है। हमने अपने जो सेक्शनल टेस्ट है उसमें डिस्कस किया है। यहाँ पर दस ग्रुप जो है वो राजा सुदास भरत के ट्राइब के ही, भरत ऋग्वैदिक सिस्टम में ट्राइबल सिस्टम चल रहा है, तो भरत किंगडम के ही एक राजा सुदास हैं और राजा सुदास विजय का प्राप्त करते हैं। दस लोग, दस ट्राइब के लोग इनसे युद्ध करते हैं और उस युद्ध में राजा सुदास की विजय होती है और राजा सुदास उस, उस युद्ध के विनर होते हैं। And it is the first recorded battle, battle of Dasharajanya और the battle of the ten kings which is mentioned in the seventh mandal of the Rigveda. Pyrite is mainly produced from the which belt of the Bihar? This is a very simple question. अगर आपने मेरा ज्योग्राफी वाला वीडियो किया है तो ये चवन्नी भर का आपके लिए सवाल है। पाइराइट को क्या कहते हैं? आयरन पाइराइट। इसको क्या कहते हैं? इस, इसका कलर कैसा है? येलो टाइप का कलर है। अगर आप इसको देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये तो सोना है, पर ये सोना नहीं है, इसलिए इसको फुल्स गोल्ड कहा जाता है, मूर्खों का सोना कहा जाता है कि मूर्ख लोग को बुड़बक बना दिया जाता है। जो आयरन पाइराइट सिस्टम है इस पे बिहार को एक छत्र राज है। तकरीबन तकरीबन पंचानवे percent of the India's production comes out from the Bihar. पर बिहार में कहाँ से आता है? बिहार में बेसिकली रोहतास जिला से आता है। पर इस पाइराइट का यूज कहाँ पे होता है? सल्फ्यूरिक एसिड बनाने में इस्तेमाल होता है और इसका फर्टिलाइजर में खूब इस्तेमाल होता है। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि बिहार में अगर मेंस में क्वेश्चन आता है कि एक ऐसा क्षेत्र बताइए जिसमें बिहार में उद्योग लगाया जा सकता है, तो वो फर्टिलाइजर में उद्योग लगाया जा सकता है। मेरे दोस्त, देश में अग-, अग्रणी कोई राज्य है तो वो है बिहार, जो पंचानवे प्रतिशत आपका पाइराइट देता है। तो आप रोहतास वाले बेल्ट में आप लगा सकते हैं। पर जो रोहतास वगैरह के लोग हैं उनको और पता होना चाहिए कि वहाँ पर दो जगह है जहाँ पर खूब पाइराइट मिलता है। एक जगह का नाम है आमझोर और दूसरे का नाम है पत्थरघट्टा। यहाँ पर खूब पाइराइट मिलता है। तो सरकार ने प्रयास किया, तो सरकार ने प्रयास करके यहाँ पर इंडस्ट्री भी लगाया। उस इंडस्ट्री का नाम है PPCL, phosphate pyrite chemical limited. पर अभी ये बंद है। सरकार की अगर अच्छी नीयत होती, केंद्र सरकार की, अगर उसको फर्टिलाइजर का लगाना है तो बिहार में लगाओ। बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं और दोनों में एक समन्वय होकर वहाँ पे अगर हम फर्टिलाइजर उद्योग लगा देंगे तो बिहार में क्रांति लाया जा सकता है और बिहार को सुंदर बनाया जा सकता है, बिहार का इंडस्ट्रियलाइजेशन किया जा सकता है। सोन वैली का मतलब क्या होता है? अगर आप देखेंगे तो ये सोन नदी है मेरे दोस्त। जो western part of the Son होता है, जो आपका वेस्ट वाला पार्ट है, इसको आप शाहाबाद रीजन बोलते हैं। तो शाहाबाद रीजन कौन सा बेल्ट आ गया? कुछ पार्ट ऑफ औरंगाबाद आ गया, रोहतास हो गया, कैमूर हो गया, जिस सोन के कारण हो गया है ना।
Which of the following don't affect the distribution of the ground water directly? भाई अमाउंट ऑफ द प्रेसिपिटेशन, ज़्यादा अमाउंट ऑफ द प्रेसिपिटेशन होगा अपनी तरफ देखिए, गर्मी में लोग का क्या होता है, चापाकल सूख जाता है, बोरिंग सूख जाता है, ज़्यादा पानी होगा तो बहुत अच्छा है, ग्राउंड वाटर का लेवल बढ़ेगा। स्लोप ऑफ द लैंड बिल्कुल अफेक्ट करेगा। अगर ऐसे है आप हिली टेरेन पे रहते तो पूरा पानी बहुत फास्टली मूव कर जाएगा, तो पानी को ग्राउंड वाटर में जाने के लिए पानी को स्टैंड स्टिल पोजीशन में रहना पड़ता है, स्थिर रहना पड़ता है, तब जाके पानी क्या करता है, सीप करता है। सॉइल ऑफ द एरिया, बिल्कुल अगर सैंडी सॉइल है तो उसके बीच में जगह ज़्यादा होता है तो पानी आसानी से अंदर चला जाएगा, है ना। अगर क्ले सॉइल है तो क्ले सॉइल में आपको पता ही है कि उसमें क्ले का कंटेंट होता है तो पानी को नीचे नहीं सीप करने देगा, तो it will determine. Now the question is distance from the sea, no, it has no effect on that. How? इस क्वेश्चन को जब हम फ्रेम कर रहे थे तो मेरे दिमाग में मात्र एक क्वेश्चन था, मैं आपसे बस ये जानना चाह रहा था कि density of the saline water जो होता है it is more than the density of the ground water. तो जो, जो खारा पानी है उसका डेंसिटी ज़्यादा है तो ज़्यादा डेंसिटी नीचे हो जाएगा। अगर जो मीठा पानी है वो तो कम डेंस है तो पानी ऊपर रहेगा। तो ये दोनों डेंसिटी डिफरेंस के कारण there has to be a clear separation between the खारा पानी और मीठा पानी, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो ऐसा थोड़ी है कि जो समुद्री बेल्ट है उड़ीसा है वहाँ के पानी में दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। डेंसिटी डिफरेंस है, भारी पानी नीचे हल्का पानी ऊपर। The distance from the sea has very minimal और no effect on the ground water my dear friend. Evergreen वाला जो क्वेश्चन है ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंपल सा ये क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो आठ में करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। देखिए जब ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ तो इसमें हम लोगों ने क्या किया, ग्रीन रिवॉल्यूशन में हमने खूब केमिकल्स का इस्तेमाल किया, खूब हमने हाई यील्डिंग वैरायटी का इस्तेमाल किया, फर्टिलाइजर का इस्तेमाल किया। इसके चलते जो सिस्टम है वो इकोलॉजिकली सस्टेनेबल नहीं है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इकोलॉजिकली सस्टेनेबल है क्या? बिल्कुल नहीं है। जो एल्गल बूम वगैरह का समस्या है वो ग्रीन रिवॉल्यूशन को आप दे तो सकते ही है ना कि एल्गल बूम की समस्या है। आप फर्टिलाइजर्स को यूज कर रहे हैं जो फाइनली ड्रेन ऑफ कर जाता है पानी में और एल्गल बूम होता है जो कि इकोलॉजिकल सिस्टम को डिस्टर्ब करता है। एम एस स्वामीनाथन ने कहा कि we should have a system जहां पर चीजें जो हैं in tune with the nature हो, नेचर के साथ सामंजस्य बैठ के हो, नेचर के साथ इकोलॉजिकली हो, उसी को इन्होंने कहा evergreen revolution, that is the integration of the ecological principles in the technology development and the dissemination, मतलब इन्वायरमेंट के साथ सिंक में हो, इसी को आप एवरग्रीन रिवॉल्यूशन बोलते हैं। This is another important question जो मुझे लगता है कि आज ना कल BPSC आपसे पूछेगा कि लोनार लेक किससे संबंधित है, तो नाइन्थ का करेक्ट आंसर कैलकाटा हो जाएगा। अगर ध्यान से देखिएगा तो ये जो खड्डा आप देख रहे हैं ना, ये जो लेक वाला जो सिस्टम आप देख रहे हैं कि ये जो लेक लोनार लेक कहाँ है, महाराष्ट्र में है, बुलढाणा डिस्ट्रिक्ट में है। तो यहाँ पर ये पाया गया है कि बहुत बड़ा क्रेटर आसमान से गिरा है और जो मेटियोर्स गिरे हैं और उस मेटियोर के कारण बहुत मानते हैं कि 100 किलो का 1000 किलो का मेटियोर आकर गिरा, तो यहाँ पर एक खड्डानुमा स्ट्रक्चर कर दिया। समय के बाद ये जो खड्डानुमा स्ट्रक्चर है यही लूनार लेक बन गया और इसलिए इंपॉर्टेंट थोड़ा सा हो जाता है। पर ये बताइए, एटमॉस्फेयर से जो अपना एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर में क्या है, ट्रोपोस्फेयर है, स्ट्रेटोस्फेयर है, मेसोस्फेयर है और आयनोस्फेयर है। हम इसको खूब अच्छे से आपको बताए हैं। This is the troposphere, this is the stratosphere, this is the mesosphere, this is the ionosphere. मानते हैं कि आसमान से ढेर सारा एस्टेरॉयड्स और मेटियोर्स आ रहे हैं, तो सारे मेटियोर्स, कॉमेट्स और एस्टेरॉयड जो हैं वो तो हमारे पास नहीं रीच करते हैं। क्यों नहीं रीच करते हैं? वो एटमॉस्फेयर में बर्न कर जाते हैं और जो बर्न करते हैं इसी को आप क्या कहते हैं, शूटिंग स्टार कहते हैं। हमको लगता है कि एक मतलब धुआं धुआं हो गया, जल गया मेटियोर्स, कॉमेट्स वगैरह। अब मेरा प्रश्न है कि किस लेयर में जलता है? ट्रोपोस्फीयर में आके जलता है, स्ट्रेटो में जलता है, कि मेजो में जलता है, कि आइनो में जलता है? करेक्ट आंसर है कि मेजोस्फीयर में आके जलता है। पर पहला प्रश्न यह है कि फिर आइनोस्फीयर में क्यों नहीं जलता है? देखिए, आइनोस्फीयर में गैस का अमाउंट कम है। जब गैस का अमाउंट कम है और मेजोस्फीयर में गैस का अमाउंट ज़्यादा है, जब बहुत तेजी से आता है और जब गैस का अमाउंट ज़्यादा है तो इस गैस के साथ ये टकराता है, फ्रिक्शन होता है और फ्रिक्शन के कारण ये जल जाता है। मेजोस्फीयर में can be a probable question in your examination, not in the ionosphere, not in the troposphere, not in the stratosphere. Most of the comets और the meteoroids get burn in the form of the ashes. जो फाइन फाइन ट्रेल के रूप में होता है वो मेजोस्फीयर में होता है। यहां पर धरती पर आकर गिरा, उस धरती के गिरने के कारण एक लेक बना। पर एक लेक में आप ये देख रहे हो कि यहाँ पे पिंक कलर का है, जो खूब अभी न्यूज में रहा, खूब BPSC खूब ऐसा क्वेश्चन पूछता है जो एक साल पुराना हो, है ना, वो अप टू डेट नहीं होता, यूपीएससी थोड़ी है। जब लॉकडाउन वगैरह हुआ तो देखिए कि यहाँ पे लोग आना जाना कम हुआ और इवापोरेशन बहुत हुआ। जब गर्मी के कारण इवापोरेशन बहुत हुआ तो पानी में जब इवापोरेशन ज़्यादा होगा तो केवल क्या बचेगा, सॉल्ट बचेगा। जब सॉल्ट हुआ तो कुछ बैक्टीरिया जो है वो सॉल्ट को ही पसंद करता है, उसको कहते हैं एक ग्रुप ऑफ बैक्टीरिया जो सॉल्ट में ही रहता है और सॉल्ट उसको पसंद है, उसको कहते हैं हेलो आर्केई। ये जो बैक्टीरिया है ये इसका कलर कैसा है, पिंक कलर का पिगमेंट है। तो ये जो सलाइन एटमॉस्फेयर था लूनार लेक में, तो यहाँ पर खाली बैक्टीरिया का वर्चस्व हो गया, वो सलाइन एटमॉस्फेयर को प्रिफर करता है। उसी के चलते ये पाया गया कि जो लूनार लेक में थोड़ा बहुत पानी था उसका कलर पिंक हो गया।
ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार, इसको BPSC खूब पूछता है, इसमें कुछ भी नहीं है। ये हम जो किताब अपना छप रहा है उसी का एक्सप्लेनेशन लिए हुए हैं कि देखिए पहले पोर्टुगीज आते हैं, पोर्टुगीज किसके रास्ते आते हैं? हुगली के रास्ते बिहार में आते हैं, पहला चीज याद रखिएगा। दो नंबर पे अगर आप देखेंगे कि जो सेकेंड यूरोपियन जो सेटअप करते हैं फैक्ट्री, वो पटना के आलमगंज में अंग्रेज लोग सेटअप करते हैं, पर यह फैक्ट्री 1621 में बंद हो जाता है। इस फैक्ट्री को ये पुनः रीस्टार्ट करते हैं सोलह सौ इक्यावन में, जो कि आज के डेट में जो गवर्नमेंट का जो फैक्ट्री है, जो गवर्नमेंट का प्रिंटिंग प्रेस है गुलजार बाग पटना में, वो यहाँ पर है। ये फैक्ट है, आपको रटना पड़ेगा, कोई उपाय आपके पास नहीं है। उसके बाद कौन आता है? ये 1620 में आ गए दो नंबर पे। 1632 में डच लोग आते हैं, they set up a factory Patna college के पास, पटना कलेक्ट्रेट जहां पर है वहां पर। तीन नंबर पे दानिश लोग आते हैं, नेपाली कोठी के पास फैक्ट्री सेटअप करते हैं सत्रह सौ चौहत्तर में। ये पूरा डेट याद है, इसमें समझाने का कोई मतलब नहीं है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है और कोई आपके पास विकल्प नहीं है। The term biodiversity was coined by, maximum लोग नॉर्मन मायर्स को मारे हैं, पर इसका correct answer Walter G Rosen है। कब ये रोसन इस चीज को क्वाइन करते हैं? उन्नीस सौ छियासी में करते हैं। He coins this in उन्नीस सौ छियासी। नॉर्मन मायर्स जो है वो क्या क्वाइन करते हैं? नॉर्मन मायर्स उन्नीस सौ अट्ठासी में बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट को क्वाइन करते हैं। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट क्या होता है? एक ऐसा रीजन है बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट जहां पर जो डिस्ट्रक्शन को फेस कर रहा है, पर वो बहुत ही रिच इकोसिस्टम है, वहां पर इंडेमिक स्पेसीज बहुत ज़्यादा हैं। तो एक गजब का सिस्टम है जहां पर इंडेमिक स्पेसीज बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब इकोलॉजिकली बहुत रिच है, but at the same time it is the facing the problem of the destruction. There is how, कितने हैं देश में बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट? चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट हॉटस्पॉट है मेरे बंधु। पहला बायोडाइवर्सिटी हॉट हॉटस्पॉट हिमालय है, can be a probable question. दूसरा वेस्टर्न घाट और श्रीलंका वाला बेल्ट जो है ये पड़ जाता है वेस्टर्न घाट वाला। जो तीसरा है इंडो बर्मा पड़ता है, चौथा सुंदा सुंदालैंड पड़ता है। आपके जहन में क्वेश्चन होता होगा कि इंडो बर्मा क्यों पड़ता है। यहाँ पे अंडमान वाला जो आप देखेंगे, अंडमान बहुत नीचे पड़ जाता है, अंडमान का कुछ भाग इंडो बर्मा वाला बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट में पड़ता है और निकोबार आइलैंड का कुछ भाग सुंदालैंड वाला में पड़ जाता है। इसलिए ये चूंकि भारत के पार्ट हैं तो Bharat has the four biodiversity hotspot. Direct question पूछ सकता है वो, ये चारों हम बता दिए, पर अपने स्टेट पीसीएस के लिए संख्या इंपॉर्टेंट है कि कितने हैं, तो चार हैं। Who described the directive principles of a state policy? Excellent question it is, my dear friend. The correct answer is Doctor Bhimrao Ambedkar इसको कहते हैं। अब आप हमको बताइए कि जो प्रियम्बल है, प्रियम्बल किस चीज की बात करता है? लिबर्टी की बात करता है, फ्रेटर्निटी की बात करता है। It talks about the very pious goal. This preamble gives us a हम लोगों को जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर हैं उनके दिमाग में क्या चल रहा था उसके बारे में बताता है कि what were the pious goals जिसके लिए अपना संविधान बना है। उस गोल को अचीव करने के लिए संविधान के निर्माताओं ने तीन चीज को बनाया। एक पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जिसको पार्ट नंबर तीन आप बोलते हैं, दूसरा पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बनाया पार्ट चार, चौथा पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है चार ए है। चार ए किससे संबंधित है? फंडामेंटल ड्यूटी से है। चार किससे संबंधित है? डायरेक्ट नीति निदेशक तत्वों से संबंधित है। पार्ट नंबर तीन किससे संबंधित है? फंडामेंटल राइट से है। किसके लिए है? To achieve the goals which has been inscribed और which has been written in the preamble. Preamble जो है वो आत्मा है संविधान का, वो हम लोगों को एक टॉर्च है, एक लाइट हाउस है, एक लैंप हाउस है जो हमको बताता है कि हमको क्या चाहिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट है प्रियम्बल के गोल्स को अचीव करने के लिए ये तीन चीज बनती हैं। This fundamental right is what it tells about the political democracy, है ना। आपको फंडामेंटल राइट, आपको सिटीजन्स को क्या अधिकार है। It talks about what the state is not supposed to do, hence it is a negative obligation of the state. State shall not discriminate. इसका टोन आप देखिए, शैल नॉट करके है। नॉट मतलब स्टेट को क्या नहीं करना चाहिए। State shall not do, state shall not discriminate on the basis of the caste, religion, sex. इसका मतलब कि इसका टोन कैसा है, नेगेटिव है। किसके लिए है? स्टेट के लिए है। Hence it is a negative obligation of the state. DPSP किस चीज़ की बात करता है? It is a positive obligation of the state. ये बोलता है कि स्टेट को क्या करना चाहिए, स्टेट क्या करे। Directive principles of the state policy किस चीज़ की बात करता है? It talks about the social and the economic democracy की बात करता है। ये किस चीज़ की बात करता है? ये वेलफेयर स्टेट की बात करता है कि सरकार को क्या करना चाहिए। अभी इसको हम लोग और डिकोड करेंगे। और ये फंडामेंटल ड्यूटी क्या कहता है? फंडामेंटल ड्यूटी कहता है कि एक सिटीजन का क्या कर्तव्य है। ये रिस्पॉन्सिबल सिटीजन होने का जिक्र करता है कि देश के प्रति हमारी क्या जिम्मेवारी है। दोस्तों, जो डीपीएसपी है किस कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है? आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। दिस डीपीएसपी जो है कोर्ट में इन्फोर्सिएबल है क्या? नहीं, कोर्ट में इन्फोर्सिएबल नहीं है। इसका मतलब क्या हो गया, अभी हम आपको बताते हैं। अगर मेरा फंडामेंटल राइट है, अभी हम बोल रहे हैं, सरकार कहता है कि तुम बोल नहीं पाओगे, दो मिनट के अंदर हम क्या करेंगे, I have the right to either approach the Supreme Court और the state high court. I can approach the Supreme Court as per the Article 32 of the Constitution, which is the heart and the soul of the Constitution. If I want to approach the state High Court, I can approach the state High Court under Article 226. The moment my fundamental right is breached by the state, I have, the moment it is breached, I have all the right to approach the Supreme Court or the High Court for the remedy. पर डीपीएसपी में आप कोर्ट नहीं जा सकते हो, जैसे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड है, है ना, इसके लिए आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट नहीं जा सकते हो कि भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड पूरे देश में लगा दो, नहीं जा सकते हो, because it is not a fundamental right, it is the directive principles of the state policy, नीति निर्देशक तत्व है। तो स्टेट पॉलिसी के केस में आप नहीं जा सकते। ये जो अच्छा, इसको इन्फोर्सिएबल क्यों नहीं किया गया? इन्फोर्सेबल इसलिए नहीं किया गया कि जो, क्योंकि स्टेट के पास लिमिटेड रिसोर्स है, है ना, सब चीज को आप इन्फोर्स नहीं कर सकते हैं। सरकार को टाइम दीजिए, जैसे जैसे अपना डेमोक्रेसी मैच्योर होगा, अर्थव्यवस्था मैच्योर होगा, चूंकि हम एक वेलफेयर स्टेट हैं तो सरकार पर एक नैतिक जिम्मेवारी बनेगी कि जो जो चीज जो नीति निर्देशक, नीति निर्देशक तत्व हैं उसको वो पूरा करेगा। कैसे करेगा अभी हम आपको बताते हैं। जैसे कि आर्टिकल सैंतालीस क्या है? आर्टिकल सैंतालीस कहता है कि आप प्रोहिबिट करिए। किस चीज को प्रोहिबिट करने की बात करता है? वो बोलता है कि शराबबंदी को, इनडायरेक्ट रूप से बोलता है कि आप शराबबंदी को लाइए। क्या है शराबबंदी? It talks about the healthier life style by prohibiting the liquor. तो जो स्टेट जैसे अपना डेमोक्रेसी मैच्योर करेगा, जैसे लोग पढ़े लिखे बनेंगे, जैसे और मैच्योरिटी आएगा लोकतंत्र में, वो बाय डिफॉल्ट वेलफेयर स्टेट पर सिटीजन दबाव बना देगा और सिटीजन को दबाव बनाने के कारण स्टेट इंफोर्स कर देगा। इसलिए इन्फोर्सेबल नहीं गया किया गया, क्योंकि जब अपना संविधान बन रहा था उस समय हम लोग बहुत नैसेंट थे, नए थे। तो जो संविधान निर्माताओं को लगा कि अभी इतना राइट टाइम नहीं है, अभी बेसिक चीजों को पूरा किया जाए, रिसोर्स कम था, जैसे रिसोर्स बढ़ेगा वेलफेयर स्टेट के कारण विल डू दैट. इन चीजों को थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। ये आपका नीति निर्देशक तत्व हैं, जैसे कि आर्टिकल अड़तीस किस चीज से डील करता है, उनचालीस किस चीज से डील करता है, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखिएगा। जैसे कि आर्टिकल इक्यावन बहुत इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल चौवालीस यूनिफॉर्म सिविल कोड से डील करता है, ये पूछ लेता है। आर्टिकल इक्यावन to promote the international peace and the security, है ना। तो जब भी इंटरनेशनल रिलेशंस पे आए, जब भी पीस पर आए, तो हमेशा बोलिए कि भाई ये तो हमारा संविधान में लिखा हुआ है, आर्टिकल इक्यावन में लिखा हुआ है, इसको इंट्रोडक्शन में आप डाल दीजिएगा। जब आप इंट्रोडक्शन में डालते हैं तो आपका बहुत ही स्ट्रांग बन जाता है। देखिए protection of the monuments, protect the monument of the historic and the national importance article उनचास से है। ये आपको कभी कभी दिक्कत करता है, है ना, केवल फंडामेंटल ड्यूटी आप इसको टिक करके आ जाते हैं, तो इसको भी ध्यान रखिएगा कि it is mentioned in the article number forty nine of the Indian constitution. इन सब चीज को ध्यान थोड़ा सा रखना है। अब देखिए, अभी बताया कि आर्टिकल सैंतालीस किससे डील करता है, आपने आपको हमने ऊपर लिस्ट दे दिया है, थोड़ा सा शॉर्ट करते हैं, है ना, फिर मुश्किल हो जाता है, बड़ा हो जाता है। लिकर बैन किससे इंस्पायर्ड है? देखिए आज ना कल ये क्वेश्चन पूछना ही है, पूछना, बिहार में ये क्वेश्चन आना ही आना है। तो डीपीएसपी से इंस्पायर्ड है, आर्टिकल सैंतालीस से। आर्टिकल सैंतालीस talks about the healthier life style by prohibiting the liquor.
लिख देते हैं हेल्दियर लाइफ स्टाइल, ये स्टेट का काम है। तो जो इसके फेवर वाले लोग हैं, जो शराबबंदी को फेवर करते हैं, वो आर्टिकल सैंतालीस का जिक्र करते हैं, बोलते हैं कि ठीक है रेवेन्यू का लॉस तो अलग बात है, वो भी ठीक है कि रेवेन्यू का लॉस हो रहा है, पर हम लोग जो अपनी जो सरकार है वो तो वेलफेयर स्टेट है, वेलफेयर स्टेट रेवेन्यू पर फोकस करना स्टार्ट करेगा तब तो काम ही हो गया। वेलफेयर स्टेट का काम क्या है? जो संविधान के नीति निर्देशक तत्व है उसको आज नकल इंप्लीमेंट करने के लिए काम है, वो तो हमारा positive obligation of the state है। तो healthier life style by prohibiting liquor, तो हम तो नीति निर्देशक तत्वों को फॉलो कर रहे हैं, जो संविधान निर्माताओं का जो उम्मीद था उस पर हम खरे उतर रहे हैं, भले हमको लॉस ऑफ द रेवेन्यू हो रहा है तो हो रहा है। तो एक स्कूल ऑफ थॉट जो उसको फेवर करता है वो उसका स्टैंड बेसिकली इस पर होता है। Which of the following is called the atom bomb, चवन्नी भर का सवाल है क्योंकि इसको वीडियो में हमने बताया हुआ है, यूट्यूब पर भी अवेलेबल है कि लाइजोजोम्स में रिपीट करने का कोई मतलब नहीं होता है। पचास डाइजेस्टिव एंजाइम्स होता है लाइजोजोम्स के पास। ये जो पचास डाइजेस्टिव एंजाइम्स है, इतना ज़्यादा डाइजेस्टिव एंजाइम है कि इसमें पत्थर भी डाल दोगे तो उसको चबा जाएगा। तो ये क्या करता है, जो भी अपना ऑब्सोलेट आइटम्स हो जाता है, ऑब्सोलेट सेल्स होता है भाई, उसको निगल जाता है। कोई भी फॉरेन सेल्स है उसको निगल जाएगा, इसलिए इसको atom bomb of the cell भी बोलते हैं या suicide bag of the cell भी बोलते हैं। पचास बार चित्कार मार के बताए हैं, दोबारा बताने पे बोरिंग हो जाएगा। सोलह के केस में आप बताइए कहाँ पे हुआ है? सीबीडी पंद्रह मॉन्ट्रियल में हुआ है। मॉन्ट्रियल कहाँ है बताइए भाई? Montreal is in the Canada. इसका नोटेबल एब्सेंटी कौन है सीबीडी का? यूनाइटेड डॉन जो है एब्सेंट है इन सब चीज़ों से, भाई केवल पोल्यूशन करेगा, इस सब चीज़ में एब्सेंट होगा। मॉन्ट्रियल से कुछ चीज़ याद आया? अगर नहीं याद आ रहा है तो आप लोग हमको सल्फास खिला दीजिए, आप लोग अपने तो खाएंगे नहीं, सब बहुत हम डिटेल में आपको बताए हुए हैं। यहाँ से एक नदी आ रही है, इस नदी का क्या नाम है? ओटावा नदी। नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में बताए हैं आपको। ये नदी कौन है? लॉरेंस नदी। दोनों नदी एक जगह पर मिलते हैं, उस जगह का क्या, शहर का क्या नाम है? मॉन्ट्रियल। कहाँ पर है? कनाडा में है। यहाँ पर एक और चीज़ के लिए फेमस है। सोलह सितंबर को आप क्या मनाते हैं? ओजोन दिवस के रूप में मनाते हैं। सोलह सितंबर उन्नीस सौ सतासी को क्लोरोफ्लोरोकार्बन को मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के तहत बैन किया गया था, इसलिए सोलह सितंबर को ओजोन दिवस के रूप में भी मनाते हैं। मेरे बंधु मेरी जान, अगर इतना पे रुक जाए तो बेईमानी है। ये लॉरेंस नदी जो है, it act as a border between what? United States of America and Canada. It act as a natural border between the United States of America and the Canada. ये सब बताया हुआ है, अगर आप नहीं पता है रिवीजन की कमी है। बरौनी रिफाइनरी, आज ना कल ये क्वेश्चन आपको छपा हुआ मिलेगा। ये सब बहुत ही बेहतरीन सवाल है, आउटस्टैंडिंग सवाल है। कौन इसको चलाता है? इंडियन ऑयल चलाता है। कब बना? उन्नीस में बना। नेशन को कब डेडिकेट हुआ? 1965 को डेडिकेट हुआ। जब ये हम क्वेश्चन बना रहे थे हमको पता था कि मैक्सिमम लोग यूएसएसआर मारेगा, पर आप गलत हैं मेरे बंधु, इसका करेक्ट आंसर ई हो जाएगा। कैसे होगा अभी बताते हैं। ये कहाँ पर है बरौनी? बेगूसराय में है। अगर हमने करंट अफेयर वाला आपने वीडियो देखा है तो हमने आपको बताया कि बेगूसराय में 300 करोड़ रुपया की लागत से इलेक्ट्रॉनिक हब बन रहा है, जो कि बहुत ही सराहनीय कदम है और बेगूसराय में बनना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक हब बन रहा है। ये कितने करोड़ के प्रोजेक्ट उस समय बना था? 49.5 करोड़ रुपया की लागत से यह प्रोजेक्ट बना था। ये मुख्य रूप से इसका मुख्य सहयोगी कौन है? उस समय का सोवियत संघ है, यूएसएसआर है, जो अब का रूस है। पर इसके साथ में एक और देश ने हमें सहयोग किया, उस देश का नाम है रोमानिया मेरे दोस्त। इसीलिए चूंकि ऑप्शन में है तो आपको ध्यान में हम आकृष्ट करना चाहते थे, भले गलत हो जाए एग्जाम में, आपके ध्यान में लाना चाहते थे कि ई ऑप्शन है, इसमें निन्यानवे प्रतिशत सहयोग यूएसएसआर का है, एक ही प्रतिशत सहयोग रोमानिया का है, पर रोमानिया का है और अपने पास ई ऑप्शन है, तो सतर्क रहना ज़्यादा जरूरी है। आपका ध्यान आकर्षित करने के लिए इस प्रश्न का निर्माण किया गया है। Which of the following is incorrect about the makhana? ये सब गलत कर रहे हो तो जहर खा लो, है ना, सल्फास खा लो आप। It is an excellent source of the calcium, very true. It has got the GI tag, very true, हाल में इसी को मिला है। It is predominantly sown in the Mithila belt, बिल्कुल सही है। Bihar is the leading producer of the makhana in the country, नब्बे प्रतिशत मखाना अकेले अपना मोहब्बत दे देता है, बिहार दे देता है। जो जिम विम करता है वो सब मखाना वाला खा रहा है आजकल, है ना, कि कैल्शियम भी मिलेगा। और इसको अंग्रेजी medium makhana is called as the fox nut, है ना, आप लोग को मखाना कहाँ समझ में आएगा, है ना। It is also called as the black diamond English medium, ठीक है। हाउ मच परसेंटेज अभी तो बताया ऊपर में 19, बाकी जो है देख लीजिए। बाकी जो आगे के क्वेश्चंस हैं वो निशांत सर कंटिन्यू करेंगे। निशांत सर थोड़ा सा इसको फास्ट, उनसे हमने, हम लोगों ने रिक्वेस्ट किया है कि निशांत सर फास्ट करें, क्योंकि आपका भी समय महत्वपूर्ण है, हम लोग का भी समय महत्वपूर्ण है। तो यहाँ से आगे Nishant sir will carry forward, ठीक है। Signing off for the day, Rohit.
Further हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 से। क्वेश्चन है which of the following is less needed for the seed germination. सबसे कम कौन सा चीज़ चाहिए? तो अगर देखेंगे सबसे कम जो है वो लाइट चाहिए। तो बेसिक रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं अगर सीड जर्मिनेशन के लिए चाहिए? तो रिक्वायरमेंट है ऑक्सीजन, वाटर और टेम्परेचर। इसके बिना सीड जर्मिनेट नहीं करेगा, but light is not essentially required. वो रहे तो भी चलेगा, अगर डार्कनेस है फिर भी काफ़ी प्लांट्स ग्रो करते हैं, जो सीड है वो जर्मिनेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि when thalamus contributes to the fruit formation such fruits are called false fruits. तो which of the following are false fruit? देखिए ये जो टॉपिक है दिस इज वेरी रिकरेंट, ये काफ़ी रिकरेंट होता है BPSC में। तो अगर फॉल्स फ्रूट और ट्रू फ्रूट के बीच का डिफरेंस देखें तो मेजर डिफरेंस यही होता है कि फॉल्स फ्रूट में जो है फ्रूट का डेवलपमेंट होता है that is apart from that of the ovary या सीड्स, वो ये बॉडी से भी हो जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, थैलेमस। थैलेमस से भी प्लांट जो है वो ग्रो हो जाता है, सॉरी जो फ्रूट है वो डेवलप हो जाता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं फॉल्स फ्रूट। लेकिन ऐसा फ्रूट जहाँ पे फ्लावर जो है वो फर्टिलाइज्ड ओवरी से, फ्लावर के फर्टिलाइज्ड ओवरी से फ्रूट बनता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं ट्रू फ्रूट। और ट्रू फ्रूट में आप देखेंगे जनरली सीड्स होते हैं, जो बीज होता है ना वो ट्रू फ्रूट के अंदर होते हैं, ठीक है, और जिसका फॉर्मेशन कब होता है, जब फर्टिलाइजेशन होता है। लेकिन फर्टिलाइजेशन वाला चीज़ फॉल्स फ्रूट में नहीं होगा, ये भी एक मेजर डिफरेंस है। अगला है कि साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस, ये काफ़ी काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर है क्लोरोप्लास्ट। कि chloroplast are basically responsible for the trapping light energy, मतलब क्या क्लोरोप्लास्ट क्या करता है, लाइट एनर्जी को ट्रैप, जो लाइट एनर्जी है उसको ट्रैप करके फोटोसिंथेसिस के लायक उपयोग होने लायक उसको कन्वर्ट करता है, बनाता है। And this is very essential component for the photosynthesis. Which of the organelles is absent in eukaryotes? आपको पता होना चाहिए कि यूकैरियोट और प्रोकैरियोट में क्या डिफरेंस है। अगर ये पता हो गया तो आप ये क्वेश्चन काफ़ी इजीली सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप एग्जाम उसमें बीच में डिफरेंस देखेंगे तो एक बहुत बड़ा मेजर चीज़ है सेल वॉल। सेल वॉल जो है ये एब्सेंट होता है यूकैरियोट में, लेकिन वो प्रोकैरियोट में होता है। इस वजह से जो सेल वॉल है ये हमारा आंसर हो जाएगा। और यूकैरियोट और प्रोकैरियोट का जो डिफरेंस है वो अगर थोड़ा सा आप देखिएगा, क्या होता है कि यूकैरियोट में कौन से होते हैं, जो प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं और जो फंजाई है, मतलब जो बड़े जीव हैं वो जनरली यूकैरियोट होते हैं जिसमें सेल वॉल मिसिंग रहता है। लेकिन जो छोटे जीव है जैसे बैक्टीरिया है, ब्लू ग्रीन एल्गी है, इसमें क्या होता है, इसमें सेल वॉल प्रेजेंट होता है, ये एक सेल वॉल प्रेजेंट होता है। इसी सेल वॉल के कारण इसको प्रोकैरियोट बोलते हैं और यही मेजर डिफरेंस है प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि herpes, small pox and influenza are caused by, ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है, इसको आप वायरस होगा इसका आंसर, इसको आप देख सकते हैं। जो डिजीजेज हैं, जो भी बैक्टीरिया, फंजाई और पैरासिटिक डिजीजेज हैं, ये आपको बिल्कुल ही कंठाग्र होने चाहिए, या आपको याद होने चाहिए, because this is very important. And disease chapter से एक दो क्वेश्चन हर बार रहता है, तो you must remember all the diseases which are caused by bacteria, which are caused by virus और फिर प्रोटोजोआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि areolar connective tissues are not found in, जो एरोल कनेक्टिव टिश्यूज है वो कहाँ फाइंड नहीं होता है, मतलब कि अगर हम खोज लें कि कहाँ कहाँ फाइंड होता है वो, ठीक है, तो हम बता सकते हैं कि कहाँ नहीं होता। तो एरोल कनेक्टिव, जो कनेक्टिव टिश्यूज हैं ये स्किन एंड मसल्स में भी हैं, ब्लड वेसल्स में भी हैं, नर्व्स में भी हैं और बोन मैरो भी हैं। तो इसका आंसर जो है ये हो जाएगा। अब इसमें समझने वाली चीज़ है कि कनेक्टिव टिश्यू क्या होती है। कनेक्टिव टिश्यू जो होते हैं ये इनके फंक्शन की वजह से इनका जो काम होता है ना, वो क्या करता है कि वो सपोर्ट करता है किसी दूसरे दो, दो टिश्यूज या ऑर्गन्स को, ठीक है। जैसे कार्टिलेज है, बोन है, एडिपोस है, ब्लड है, ये सबको कनेक्टिव टिश्यू बोलेंगे। Which of the following organisms do not have a four chambered heart? आपको सर्कुलेटरी सिस्टम के लेक्चर में बताया गया है कि आप देखिए क्या होता है, आदमी का जो हार्ट होता है, आदमी का जो वो फोर चैम्बर्ड होता है। ये कैसे क्या होता है आप डिटेल में वहां जाके देख सकते हैं। अदरवाइज ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि किसके पास फोर चैम्बर हार्ट नहीं होता है, मतलब जो मैमल है, मैमल के पास जनरली फोर चैम्बर हार्ट होगा, लेकिन कुछ इसमें एक्सेप्शंस भी होते हैं। तो एक्चुअली में अगर आप देखें तो रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस जो होते हैं उनके पास थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है। ये आपको बिल्कुल याद होना चाहिए। ये भी एक टाइप का क्वेश्चन है जो जनरली पूछा जाता है कि एम्फीबियंस जो हैं वो जो परमानेंट पानी में रहते हैं जैसे फिश है और एम्फीबियंस है, उनमें क्या डिफरेंस है? वो बेसिकली डिफरेंस होता है स्केल्स का। एम्फीबियन में स्केल नहीं होता है, फिशेज में स्केल होता है, और एम्फीबियंस में जो म्यूकस ग्लैंड होते हैं स्किन पे, उसी से वो रिस्पिरेटर अपना जो रेस्पिरेशन होता है वो कंडक्ट करते हैं थ्रू गिल्स या lungs. Gram positive bacteria when go through the gram staining process gives which colour? ये क्वेश्चन वेरी प्रोबेबल क्वेश्चन है इस बार का, बिकॉज जो BPSC का दायरा है वो एनसीईआरटी की तरफ थोड़ा बढ़ा है और उसमें देखेंगे तो ये एनसीईआरटी में डायरेक्ट दिया हुआ है और काफ़ी बोल्ड करके इसको दिया हुआ है। तो ये क्वेश्चन ग्राम पॉजिटिव वाला चीज़ जो है, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया वाला कंसेप्ट, ये इंपॉर्टेंट है। तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को जैसे हम किसी ग्राम स्टेनिंग में डालते हैं तो क्या होता है, वायलेट या ब्लू कलर में चेंज हो जाता है। उसी तरह अगर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया को हम डालते हैं, ठीक है, तो वो पिंक और रेड कलर हो जाता है। तो अगर पॉजिटिव है, पॉजिटिव है तो क्या होगा, वायलेट एंड ब्लू, और अगर नेगेटिव है तो वो हो जाएगा पिंक एंड रेड। ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिए। सिंपल टू लिटमस पेपर होता है ये, उसी टाइप का चीज़ है ये, ठीक है। इसका यूज़ कहाँ होता है जनरली ग्राम स्टेनिंग का? For staining techniques in microbiology. Microbiology में यूज होता है। डिस्कवर कौन किया था? हैंस क्रिश्चियन ग्राम, उन्हीं के नाम पे ये gram staining, gram, gram positive gram negative bacteria दिया हुआ है। ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हार्मोन से रिलेटेड है और ये प्लांट हार्मोन से रिलेटेड है। क्वेश्चन है कि which of the following hormones inhibits plant growth, मतलब प्लांट के ग्रोथ को कौन रोकता है, कौन मदद नहीं करता है उसमें। अगर बात करेंगे प्लांट हार्मोन्स की तो इसमें देखिए एब्सिसिक एसिड, ऑक्सिन, जिबरेलिन्स और साइटोकिनिन्स, ये सब जो है ये प्लांट हार्मोन्स है। इनका अलग-अलग फंक्शन है। जैसे एब्सिसिक एसिड है। एब्सिसिक एसिड ऐसा हार्मोन है जो क्या करता है, ग्रोथ को इनहिबिट करता है, ग्रोथ को रोकता है, ठीक है। उसके बाद एक ऑक्सिन है, वो रिलीज कब होता है, जब कोई प्लांट, जब कोई प्लांट ग्रो हो गया तब उसको जो लाइट मिला वो लाइट डिटेक्ट करके ये ऑक्सिन रिलीज हुआ। ये ऑक्सिन रिलीज होने के बाद क्या हुआ कि प्लांट का सेल जो है वो और जल्दी और ज़्यादा इंक्रीज होने में उसको हेल्प करता है। मतलब अगर एब्सिसिक एसिड है और ऑक्सिन है तो they both are complementary to each other. उसी तरह से गिबरेलिन्स जो है ये सेम है ऑक्सिन की तरह, जो कि स्टेम के ग्रोथ में हेल्प करता है, प्लांट के स्टेम के ग्रोथ में। एक साइटोकिनिन्स है that is helping in promoting the cell division and which is natural. अगला क्वेश्चन है कि the growth hormone is secreted by which gland. ये क्वेश्चन जो है ये एंडोक्राइन सिस्टम से है। इस पे हम लोगों ने काफ़ी एलेबोरेटली बात की है हमारे वीडियोस में। तो ग्रोथ हार्मोन पूछ रहा है कि कौन सिक्रेट करता है, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है और इसका आंसर क्या हो जाएगा कि ये पिट्यूटरी ग्लैंड, जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वो ग्रोथ हार्मोन सिक्रेट करता है। अब आपको ये जानना जरूरी है कि हमारे जो जो मेजर ग्लैंड्स हैं वो मेजर ग्लैंड्स का क्या काम होता है, ठीक है। और ये जो पिट्यूटरी ग्लैंड जो ग्रोथ हार्मोन रिलीज करता है उसका एक्चुअली फंक्शन क्या है। ग्रोथ हार्मोन क्या करता है, ग्रोथ हार्मोन जो है वो ग्रोथ और बॉडी का डेवलपमेंट को रेगुलेट करता है, ठीक है। अगर आपको इसकी डिफिशियंसी हो गई, अगर आपको ग्रोथ हार्मोन की डिफिशियंसी हो गई तो इट लीड्स टू ड्वार्फिज्म, बौनापन जो होता है इसी के कारण हो जाता है। तो मेजरली कौन कौन से ग्लैंड है हमारे पास, थायराइड ग्लैंड है, पिट्यूटरी ग्लैंड है, पीनियल ग्लैंड है और एड्रेनल ग्लैंड है। अगर हम थायराइड ग्लैंड की बात करें, थायराइड ग्लैंड क्या होता है, थायराइड ग्लैंड जो होता है वो फॉलिकल से बना होता है और स्टोमल टिश्यूज से बना होता है। Generally iodine is very essential for the normal rate of hormone synthesis in the thyroid. Thyroid gland में हार्मोन सिंथेसिस के लिए आयोडीन बहुत ही रिक्वायर्ड है। फिर है एक पिट्यूटरी ग्लैंड, ये कहाँ पाया जाता है, पहली बात तो ये जो है बेसिकली ब्रेन के बेस में पाया जाता है। ये जो होता है ना काफ़ी छोटा पी साइज का होता है और ये जनरली हाइपोथैलेमस के नीचे पाया जाता है, ठीक है। फिर दूसरा, तीसरा है पीनियल ग्लैंड। पीनियल ग्लैंड क्या है, ये जो है ना सबसे स्मॉलेस्ट ग्लैंड होता है जो कि ब्रेन में पाया जाता है। इसका काम क्या है, आपके जो दिनचर्या का जो रूटीन है, जो जिस जो आ, कौन रेगुलेट करता है, मेलाटोनिन। आप कब सोएंगे, कब उठेंगे, कब जगेंगे, आपको नींद कब आएगी, तो वो जो मेलाटोनिन होता है उसको सिक्रेट करने का काम कौन करता है, पीनियल ग्लैंड करता है, ठीक है। And it helps to maintain the body's circadian rhythm. Circadian rhythm कौन कंट्रोल करता है, मेलाटोनिन। मेलाटोनिन कौन रिलीज करता है, तो pineal gland is releasing the melatonin hormone.
उसके बाद है एड्रेनल ग्लैंड। एड्रेनल ग्लैंड कहाँ होता है? ये किडनी के पास होता है, ठीक है। ये मेजर हार्मोन कौन कौन सा रिलीज करता है? ये एल्डोस्टेरोन, कॉर्टिसोल, एड्रेनलिन। तो एक जो इसमें कॉर्टिसोल है, कॉर्टिसोल हार्मोन जो है इसी को बोलते हैं कि कभी-कभी आपको घबराहट फील होती है, तो ये कॉर्टिसोल हार्मोन के रिलीज के कारण होती है। इसके कंट्रोल करने या रेगुलेट करने से आपकी जो पैनिक सिचुएशन होती है उसको कंट्रोल किया जाता है, तो ये एड्रेनल ग्लैंड इसको रिलीज करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, acceleration due to gravity, physics का क्वेश्चन है। सवाल है कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ये अर्थ है, यहाँ पोल है, यहाँ इक्वेटर है, तो कहाँ पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ज़्यादा होगा, कहाँ कम होगा। अब अगर देखिएगा तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता क्या है, इसका फॉर्मूला होता है स्मॉल जी बराबर कैपिटल जी, जो कि एक कांस्टेंट है, और M E upon R E square. M क्या है, मास ऑफ द अर्थ है, और आर ई क्या है, रेडियस ऑफ द अर्थ है। अगर आप सपोज करें कि ये अर्थ है, ये इसका रेडियस है, ठीक है, और इसका मास एम है, तो कि, कैसे भी कि कैपिटल जी और एम ई एक तरह से देखें तो एक कांस्टेंट वाला पार्ट है। अगर ये कांस्टेंट है तो आप देखेंगे G is inversely proportional to R E square. अगर G is inversely proportional to R E square, और हम जानते हैं कि अर्थ फ्लैट नहीं है, अर्थ कैसा है, जियोइड है, जियोइड शेप है, इसका मतलब ये वाला रेडियस जो है, this radius is less than this radius. Since this radius is less than this radius, तो रेडियस जितना कम जी उतना ज़्यादा, रेडियस जितना ज़्यादा जी उतना कम। सेम कंसेप्ट यहाँ यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्या हो रहा है, रेडियस कहाँ पे है, रेडियस कम यहाँ पे है। क्यों? क्योंकि यहाँ चिपटा है। रेडियस यहाँ कम है तो यहाँ जी एकदम ज़्यादा हो जाएगा। रेडियस यहाँ पे क्या हो रहा है, रेडियस यहाँ पे ज़्यादा है तो जी क्या है, एकदम कम हो जाएगा। वही चीज़ बता रहा है। तो हम acceleration due to gravity is inversely proportional to the square of distance from the centre of the earth. इसके लिए क्या होता है कि जो इक्वेटर वाला रेडियस है वो ज़्यादा होता है, इसलिए जी वहाँ पे कम होता है। ये सिचुएशन इक्वेटर पे होगा, ये सिचुएशन पोल पे होगा। बाकी आप आंसर देख लीजिए। ये एसआई यूनिट है, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, इसको स्किप करेंगे। उसके बाद है कि loudness of the sound depends on, sound की जो लाउडनेस है किस चीज़ पे डिपेंड करती है, ये डिपेंड करती है इसकी एम्पलीट्यूड पे। अगर आप ये साइनसॉइडल ग्राफ देख रहे हैं, ठीक है, इसमें ये वाला पार्ट जो है, इतना पार्ट यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको क्या बोलते हैं, दिस इज इट्स वेवलेंथ, जिसको हम लैम्डा से डिनोट करते हैं। इसको क्या बोलते हैं, दिस इज एम्पलीट्यूड, ठीक है। तो ये वाला चीज़ जो है लाउडनेस, मतलब कितना तेज होगा, कितना तेज होगा मतलब ये वाला पार्ट जो है ना amplitude, this defines the loudness of the sound.
लाउडनेस जो होता है, जैसे हमने बताया कि इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है कि loudness is directly proportional to amplitude square. जितना ज़्यादा एम्पलीट्यूड होगा उतनी एनर्जी साउंड वेव के पास होगी, यानी कि उतना ज़्यादा लाउडर साउंड होगा। मतलब जितना अगर आप तेज़ आवाज़ सुनते हैं, आवाज़ अगर तेज़ सुनते हैं, तेज़ मतलब अगर लाउडर होता है, तो आप समझ लीजिए उस आवाज़ की एम्पलीट्यूड ज़्यादा है। अगर मेरी आवाज़ आपको काफ़ी तेज़ लग रही होगी तो आपको एकदम दिमाग में आना चाहिए, अच्छा तेज़ है क्या, मतलब इसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा होगा। बाकी जो हमारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आप इसको देख लीजिएगा। एक इंपॉर्टेंट इस पर पिच आता है कि पिच ऑफ द साउंड क्या डिटरमाइन करता है, that actually determines the difference in the voice quality. ठीक है, जो आप दो आदमी हैं दोनों की वॉइस में जो डिफरेंस कर पा रहे हैं that is mainly due to the pitch of the sound. Frequency of the sound क्या होता है ये आप देख लीजिएगा। Which metal is the best conductor of electricity, इसको स्किप करेंगे because this is very common question. और इसमें सिल्वर होगा, silver is the best conductor of electricity. क्यों? क्योंकि इसके पास सबसे ज़्यादा मूवेबल नंबर ऑफ एटम्स होते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन के फॉर्म में। ठीक है, if the resistance is double then the current gets. ये क्वेश्चन कितने बढ़िया तरीके से समझाया गया है, इस पर प्रैक्टिस कराया गया है, ये बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए। अगर रेसिस्टेंस डबल होता है तो करंट क्या होगा? आपको बिल्कुल V is equal to I R वाला फार्मूला याद होना चाहिए कि वोल्टेज बराबर करंट इंटू रेसिस्टेंस। यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम, इसको डबल कर रहे हैं, इसको डबल करेंगे तो इस पे क्या फ़र्क पड़ेगा, तो आपको इसको और इसमें रिलेशन आना चाहिए। ठीक है, तो आप क्या लिखेंगे, I is equal to V upon R लिख सकते हैं, क्योंकि ये दोनों गुना हो जाएगा जाके। ठीक है, मतलब I is inversely proportional to one upon R. इसका मतलब अगर आप रेसिस्टेंस को डबल करते हैं, इसको आप बढ़ाते हैं दो गुना, ठीक है, दो गुना अगर आप इसको बढ़ाएंगे तो ये क्या होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब ये दो गुना कम हो जाएगा। अगर दो गुना कम होने का क्या मतलब हुआ, आधा हो जाएगा, इसलिए आधा इज द राइट आंसर. अगला सवाल है कि which of the following can make a parallel beam of light when light forms a point source incident on. देखिए लाइट जो है, this is very important part of the physics that is very regularly coming in BPSC examination. और इसके कुछ तीन चार जो है ना काफ़ी एक रिलेटेबल कंसेप्ट्स होते हैं, उनको अगर आप पढ़ लें तो पूरा लाइट कैटर हो सकता है। जरूरी नहीं है कि आप सारी चीज़ों को पढ़ें, सारी चीज़ों को रटें। ये क्वेश्चन जो है उसी लिए, उसी चीज़ के लिए सेलेक्ट किया गया है कि this will clear your basic concept. क्या है कि which can make a parallel, parallel beam of light, कौन इंसिडेंट कर, कौन प्रोड्यूस कर सकता है जब इस पे पॉइंट सोर्स दिया जाए। पॉइंट सोर्स का क्या मतलब है, जैसे आपका लेजर लाइट, लेजर लाइट क्या है, एक पॉइंट सोर्स है, मतलब एक मिरर पे अगर आप लाइट इंसिडेंट करेंगे तो वो लाइट जो है फाइनली जाके पैरेलल बीम बन जाएगी। यही इसका सवाल है। तो किस किस केस में हो सकता है वो, कनकेव और कॉन्वेक्स दोनों के केस में हो सकता है। डिटेल में हमने अपने वीडियोस में बताया है, आप जाके देख लीजिए। जो बेसिक प्रॉपर्टी है कनकेव और कन्वेक्स की हमने यहाँ डिटेल में लिख दिया है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बताने का समय नहीं है, आप इसको जरूर पढ़ लेंगे।
Magnification which is produced by the rear view mirror fitted in the vehicle. देखिए कनकेव की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं तीन चार, कुछ प्रॉपर्टीज कन्वेक्स मिरर की होती हैं। ये आपको एकदम कंठाग्र होना है, बिल्कुल याद होना है, क्योंकि कंफ्यूजन यही होता है कनकेव के बदले कन्वेक्स और कन्वेक्स कन्वेक्स के बदले कनकेव, लेकिन ये नहीं करना है। आपको हमेशा याद रखना है कि अगर आपको मिरर में बड़ा देखना है, अगर आपको बड़ा देखना है तो बड़ा की जो देखने की ज़रूरत कहाँ पड़ती है? अगर आप शेविंग कर रहे हो, ठीक है, शेविंग कर रहे हो तो बड़ा देखने की ज़रूरत पड़ती है। छोटा देखने की ज़रूरत कब पड़ती है? अगर आप गाड़ी के आईने में पीछे देख रहे हैं तो इसमें आपको क्या चाहिए कि ज़्यादा लोगों की फ़ोटो दिखे इसमें, ठीक है, ज़्यादा लोगों की इमेज आ सके इसमें। इसके लिए आपको यहाँ पे स्मॉल साइजेज ऑफ इमेज चाहिए। तो स्मॉल साइजेज ऑफ इमेज कौन सा मिरर देखता है? वो देखता है कन्वेक्स मिरर, ठीक है। कॉन्वेक्स मिरर जो है this is used in rear view mirror. क्यों? क्योंकि इसमें छोटे छोटे चीज़ें दिखते हैं, इसलिए ये लार्जर एरिया कवर कर सकता है। लेकिन वही अगर आप शेविंग करते हैं तो क्या है, आपका इमेज का लार्ज साइज चाहिए फेस का, तब तो आप ठीक ढंग से शेविंग कर पाएंगे। तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं कनकेव। ये तो हो गई थोड़ी टेक्निकल बात। आप समझने के लिए, याद करने के लिए हमेशा कंफ्यूजन रहता होगा बड़ा छोटा किस में रहेगा। आप याद करिए कनकेव, कनकेव, इसमें कितने लेटर हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात। लेकिन आप कन्वेक्स देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, कितने लेटर? छः लेटर। छः लेटर मतलब छः से छोटा। छोटा किसमें दिखेगा? कन्वेक्स में दिखेगा। ऐसे करके याद कर लीजिए, कभी नहीं भूलिएगा। कनकेव क्या है? बड़ा देखने के लिए है, कन्वेक्स छोटा देखने के लिए है। कन्वेक्स में छः लेटर है, छः से छोटा, छोटा मतलब कन्वेक्स मिरर। हाँ, क्वेश्चन क्या था कि जो मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस होता है किसके द्वारा? मैग्निफिकेशन कौन प्रोड्यूस करेगा? अगर मैग्निफिकेशन है मतलब बड़ा कर रहा है, बड़ा करने की प्रवृत्ति किसकी है? करने की प्रवृत्ति है कन्वेक्स की, है क्या? कनकेव की। तो जो रियर व्यू मिरर होता है व्हीकल्स में, उसका मैग्निफिकेशन मतलब उसका मैग्निफिकेशन कैसा होगा, वो क्या करता है? अगर रियर व्यू में है तो ये जो है बड़े चीज़ों को छोटा बना के दिखाएगा। बड़े चीज़ों को छोटा बनाने की कैपेबिलिटी जो है, ये आप समझिए कि एक वन है और एक वन बाई टू है। ये क्या है? वन से कम है, एक से कम है तब तो छोटा हो रहा है। जो एक्चुअल साइज है इसका वन, इससे छोटा हो रहा है ये। इसलिए हम लेस देन वन वाली जो कैपेबिलिटी है वो रियर व्यू मिरर में आएगी जो व्हीकल्स में फिट होती है। अगर मैग्निफिकेशन को आप समझना चाहें ना, तो मैग्निफिकेशन क्या होता है? Size of the image with respect to size of the object, मतलब आप कितना दिखा पा रहे हैं जो इमेज की साइज है डिवाइड बाय जो ऑब्जेक्ट की साइज है, ठीक है। तो ये हो जाएगा मैग्निफिकेशन का। ये जो है वैल्यू ये लेस देन वन होता है किसके लिए? फॉर किसके लिए? कॉन्वेक्स के लिए। क्यों? कॉन्वेक्स क्या करता है? छोटा दिखाता है, क्योंकि छह लीटर है इसमें।
अड़तीसवां क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, वेक्टर क्वांटिटी कौन है, ये इसको हम स्किप करेंगे। उनचालीसवां question, in an electrical bulb heat is transferred from filament to the glass bulb. ठीक है, आपने बल्ब देखा होगा, कुछ ऐसा बल्ब होता है, ऐसा कुछ यहाँ पे फिलामेंट होगा। तो बोल रहा है कि जो फिलामेंट है यहाँ से आप ग्लास को छूते होंगे तो ग्लास गर्म रहता है, लेकिन जलता तो फिलामेंट है ना। तो यहाँ से यहाँ हीट कौन ट्रांसफ़र कर रहा है? हीट ट्रांसफ़र हो रहा है किससे? रेडिएशन से। रेडिएशन एक ऐसा मेथड है जहाँ पे हीट ट्रांसफ़र होता है, कैसे? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से ट्रांसफ़र होता है हीट। देखिए, it is the process of heat transfer that occurs through electromagnetic waves. जैसे और एग्जांपल अगर इसका लें आप तो microwave radiation which is radiated in the oven, या फिर heat transferred in the electric bulb. Electric bulb का जो हीट ट्रांसफर होता है इस भी, ये भी रेडिएशन के थ्रू ही होता है, या फिर यूवी रे जो कि सन से आ रही हैं वो भी रेडिएशन के थ्रू ही हमारे तक पहुंचती हैं। इस रेडिएशन इज इंपॉर्टेंट. तो कंडक्शन और कन्वेक्शन क्या होता है? ये भी हीट ट्रांसफर के प्रोसेस है, लेकिन कंडक्शन में क्या होता है कि जो एनर्जी ट्रांसफर होता है एक पार्टिकल से अनदर पार्टिकल में, तभी होता है जब डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होता है। मतलब एक लोहा गर्म है उसके साथ एक लोहे को रखेंगे तभी वो कंडक्शन से गर्म हो पाएगा। ये जो तरीका है हीट ट्रांसफर का, इस गर्म से इस ठंडे को गर्म करने का, उसको बोलते हैं हम कंडक्शन। ठीक है, कन्वेक्शन क्या बोलते हैं? कन्वेक्शन बोलते हैं कि movement of liquid molecules from higher temperature regions to lower temperature regions. जैसे गल्फ स्ट्रीम, गल्फ स्ट्रीम आपने पढ़ा होगा, गल्फ स्ट्रीम क्या है? That is a warm ocean current. Warm ocean current जो है कन्वेक्शन से जाएगा, राइट। बॉइलिंग वाटर है, उसी तरह ब्लड सर्कुलेशन जो है हमारे शरीर में होता है वार्म ब्लडेड एनिमल्स में, वो कन्वेक्शन के थ्रू होता है। Rate of evaporation increases due to which of the following factor? This is very important question. Rate of, rate of evaporation जो है वो इंक्रीज होता है कौन कौन सी वजह से, ठीक है, तो समझेंगे इसको। तो रेट ऑफ एवापोरेशन जो है, एवापोरेशन क्या होता है? अगर ये एक आपके पास कुछ बर्तन है, इसमें कुछ पानी है, ये एवापोरेट हुआ अगर इस पर हीट आया तो, टेम्परेचर आया तो, तो ये जो है एवापोरेशन जो होगा, ये पानी से जो वेपर में कन्वर्ट होगा, इसका रेट किस पे डिपेंड करेगा? ये किस किस पे डिपेंड करेगा? तो जितना ज़्यादा सरफेस होगा, जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा, मतलब जितना ज़्यादा एक्सपोजर होगा उसको सनलाइट पे या एवोपरेटिंग एलिमेंट पे, या फिर जो टेम्परेचर, जो ज़्यादा टेम्परेचर का सोर्स है वहाँ पे जितना ज़्यादा सरफेस एरिया एक्सपोज्ड होगा उतना ज़्यादा बढ़ेगा। ठीक है, तो जैसे सरफेस एरिया बढ़ा तो एवापोरेशन बढ़ा। सिमिलरली अगर सरफेस एरिया बढ़ा दिया आपने लेकिन टेम्परेचर इंक्रीज नहीं किया, उससे भी बढ़ेगा, लेकिन उतना ज़्यादा रेट नहीं बढ़ेगा। लेकिन रेट तब ज़्यादा बढ़ेगा जब आप टेम्परेचर भी बढ़ा देंगे और सरफेस एरिया तो बढ़ा रहेगा ही उसका। तो अगर इंक्रीज इन टेम्परेचर होता है तो उससे भी जो है वेपर स्टेट में ज़्यादा चेंज होगा। एक और है कि ज़्यादा टेम्परेचर देने से काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी मॉलिक्यूल्स की। काइनेटिक एनर्जी जब बढ़ जाएगी तो हमने आपको हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर में काफ़ी क्लियरली बताया था कि अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है तो उससे जो है रेट ट्रांसफ़र जो है वो फेज चेंज जो है वो थोड़ा बूस्ट हो जाएगा। फिर डिक्रीज इन ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी का क्या इफेक्ट होता है एवापोरेशन में? आप देखिए, आप, आप रोज़ चार रोटी खाते हैं और अगर आपको किसी दिन छः रोटी दी जाए तो आप क्या करेंगे, चार के बाद खाने में आपको तकलीफ हो जाएगी, ठीक है। तो क्योंकि आपकी कैपेसिटी चार की है, इसका मतलब आपकी ह्यूमिडिटी जो है ना उस दिन एकदम फुल है, एकदम आप सैचुरेटेड हैं। किसी दिन आपको दो ही रोटी खाने को मिला, ठीक है, तो आप क्या चाहेंगे, और दो रोटी आपको मिल जाए, यानी कि आप में और कैपेसिटी है रोटी खाने की, यानी कि एटमॉस्फेयर में और कैपेसिटी है ह्यूमिडिटी एक्सेप्ट करने की। ह्यूमिडिटी कहाँ से आ रही है, एवापोरेशन जो हो रहा है ह्यूमिडिटी ही है, वाटर वेपर है उसमें, तो वो जाके एटमॉस्फेयर में क्लिंग हो जाएगा। इसका मतलब है कि अगर ह्यूमिडिटी कम हुई, मतलब कि एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी कम है, तो क्या होगा, और ज़्यादा एवापोरेशन होगा, क्योंकि उस प्लेस को भरने की कोशिश होगी। जैसे लो प्रेशर बनेगा तो हीट जो है वार्म अप होके ऊपर उठेगा और वो वाटर वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। उसी से increase in wind speed, wind speed से क्या होता है कि आप देखिए कि जो गर्मी का दिन है उसमें कपड़े बहुत जल्दी सूखते हैं, या जिस दिन काफ़ी ज़्यादा हवा चलती है उस दिन कपड़े ज़्यादा जल्दी सूखते हैं। क्या होता है, जैसे ही आप विंड स्पीड बढ़ता है तो जो वाटर वेपर के पार्टिकल हैं, जो कपड़े से निकला वाटर वेपर, वो जल्दी से हवा उड़ा के ले जाती है, तो वो वाला जो स्पेस होता है वो वैक्यूम बन जाता है और there is a strong possibility कि वो कपड़े से वाटर वेपर फिर से एवापोरेट होगा और एटमॉस्फेयर में जाएगा। इसलिए जैसे ही विंड स्पीड भी बढ़ता है तो क्या होता है, एवापोरेशन भी बढ़ेगा। Food cans are coated with tin and not with zinc because, ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये रिएक्टिविटी सीरीज से डील करता है। रिएक्टिविटी सीरीज क्या है कि जितने भी केमिकल्स हैं उनका रिएक्टिविटी कैसा है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन है, इसको पढ़ लीजिएगा, उतना ज़्यादा कुछ कॉम्प्लेक्स नहीं और समझाने वाला कुछ है नहीं, क्योंकि जैसे रिएक्टिविटी सीरीज रहेगा उस अनुसार से वो मटेरियल से रिएक्ट करेगा। तो हम क्या चाहते हैं कि ज़्यादा रिएक्टिव एलिमेंट हमारे आसपास ना हो, कम रिएक्टिव हो, तब उससे ज़्यादा स्टेबल होगा। तो उसी तरह से जो टिन है, जो फूड कैंस है, वो टिन से कोटेड रहते हैं क्योंकि ये स्टेबल है। आप इसकी रिएक्टिविटी देखेंगे तो एकदम से कम है, एकदम से पीछे है ये, ठीक है, लेकिन जिंक की काफ़ी आगे है, है ना, जिंक की रिएक्टिविटी ज़्यादा है तो ये जल्दी रिएक्ट कर लेगा फूड से और कंटामिनेट कर देगा, लेकिन ये कंटामिनेट नहीं करेगा। इसके लिए हम क्या करते हैं, और यही रीज़न है सबसे बड़ा कि जो अचार हम लोग पहले घर में रखते थे शीशे के बर्तन में, इसीलिए हम लोग स्टील जार में नहीं रखते, स्टील के बर्तन में अचार को नहीं रखते हैं, क्योंकि उसकी रिएक्टिविटी ग्लास से ज़्यादा होती है।
आर्सेनिक आइसोटोप है, उसका क्या यूज है, ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, आप देख लीजिएगा इसका answer. Which one of the following process involves chemical reaction, ये इंपॉर्टेंट है कि कौन-कौन सा प्रोसेस में हम लोग केमिकल रिएक्शन या केमिकल रिएक्शन होता है। अब देखेंगे कि कॉपर वायर को जब एयर के प्रेजेंस में हीट करते हैं हाई टेम्परेचर पे, तो वो जो है कॉपर का क्या हो जाता है, ऑक्सीडेशन हो जाता है। ऑक्सीडेशन होके एक नया प्रोडक्ट बनाता है, एक thin layer of copper oxide बना देता है मेटालिक कॉपर के सरफेस पे। वहाँ केमिकल रिएक्शन हो रहा है, बट बाकी में केमिकल रिएक्शन नहीं हो रहा है, बस एक फेज चेंज हो रहा है। ये क्वेश्चन जो है, एक टर्मरिक जो है ना, वो क्या काम करता है, वो एक नेचुरल इंडिकेटर का काम करता है। इसी थीम पे ये क्वेश्चन है, फैक्चुअल नेचर का है, पढ़ लीजिए, याद कर लीजिए। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इस बार रस्टिंग और आयरन वाला एक क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो रस्टिंग, आयरन, स्टील, ये सब जो है ना एरिया काफ़ी फेवरेट है और इससे एक ना एक क्वेश्चन पूछता है, चाहे वो ज्योग्राफी में हो चाहे ये साइंस में हो। तो देखिए इसमें क्वेश्चन है कि pure iron is very soft, pure iron जो है काफ़ी सॉफ्ट होता है, सही या गलत है? बिल्कुल सही है, क्योंकि हम उसमें क्या डालते हैं, कार्बन डालते हैं ताकि वो थोड़ा सा हार्ड हो, लेकिन ज़्यादा भी नहीं डालते, नहीं तो वो क्या हो जाएगा, ब्रिटल हो जाएगा, टूटने लगेगा, क्रैक्स आ जाएंगे उसमें। Stainless steel is hard but does not rust, ठीक है। स्टेनलेस स्टील में क्या क्या होता है ये बताइएगा। When iron is mixed with nickel and chromium we get stainless steel, ठीक है। इसका आंसर आपको यही मिल गया कि आयरन में जब हम निकल और क्रोमियम मिलाते हैं तो हम क्या मिल, मिलता है हमको, स्टेनलेस स्टील। ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है कि ऐसा रिएक्शन बताइए, आप देखे होंगे ना ऐसा रिएक्शन, एक यहाँ पे हीट देते हैं या फिर यहाँ दिखते हैं एनर्जी रिलीज्ड, तो जहाँ पे यहाँ पे हीट देते हैं वो हो जाएगा इंडोथर्मिक, और जहाँ यहाँ पे एनर्जी रिलीज होता है ये हो जाएगा एक्सोथर्मिक, ठीक है। तो reaction in which energy is absorbed, absorb किसमें होता है, इसमें होता है, क्योंकि एनर्जी चाहिए रिएक्शन होने के लिए, वो हो जाएगा इंडोथर्मिक। इंडोथर्मिक के क्या क्या एग्जाम्पल हैं, एग्जाम्पल है melting ice cube, frost to water vapour जब होता है, वाटर वेपर में कन्वर्ट होता है एक फ्रॉस्ट, क्या होता है वो एनर्जी एब्जॉर्ब करके, एनर्जी कंज्यूम करके बनता है, ठीक है। वही एक्सोथर्मिक अगर आप देखेंगे तो न्यूक्लियर एक्सप्लोजन जो है वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, मतलब अगर ब्लास्ट हुआ तो ह्यूज हीट निकला। ये क्वेश्चन पीएच वाला है, एसिड बेस से रिलेटेड है। इसमें है कि the human body works within the pH range of seven to seven point eight.
ठीक स्टेटमेंट है, क्योंकि क्या है, हमारी बॉडी थोड़ी सी एसिडिक है, सॉरी हमारी बॉडी थोड़ी बेसिक है, नॉट एसिडिक, रियली सॉरी, और बॉडी जो है थोड़ी बेसिक इन नेचर है। pH of the rain is less than, ये 5.6 जो है याद कर लीजिए, 5.6 जो है एक पीएच स्केल का एक ऐसा पॉइंट है जिससे आप डिटरमाइन करेंगे कि रेन वाटर एसिडिक है कि नहीं है। अब बारिश हो रही है कैसे पता लगे वो एसिडिक है नहीं है, तो ये एक क्राइटेरिया है, एक क्राइटेरिया है कि अगर पीएच उसका 5.6 से कम हुआ तो वो क्या होगा, एसिडिक रेन हो जाएगा। अब टूथ डीके है, starts when pH value of the mouth increases, ये सही है या गलत है? ये असल में देखें तो गलत है, क्योंकि टूथ डीके जो होता है, जो दांत का जो सड़ना स्टार्ट होता है वो कब होता है, जब पीएच क्या होता है, घट जाता है, वो एसिडिक इन नेचर हो जाता है। बेसिक होने से दांत खराब नहीं होता है। टूथ डीके कब स्टार्ट होता है, जब पीएच जो 5.5 से कम होने लगता है, ठीक है, क्योंकि टूथ एनामेल जो होता है हमारा वो किससे बना हुआ होता है, कैल्शियम फॉस्फेट से बना होता है, जो कि हार्डेस्ट सब्सटेंस है बॉडी का, ठीक है। तो वो तभी डिग्रेड करेगा, वो तभी अपने आप को ये होने देगा जब पीएच 5.5 से कम होगा। Which one of the following are the physical changes? Physical changes कौन कौन से हैं? फिजिकल चेंजेस की अगर आप बात करेंगे, पेट्रोल लिक्विड फॉर्म में है, ये वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है। उसके बाद heating of an iron rod to red hot, जैसे ही रेड हॉट रेड हॉट होता है तो वो लिक्विड फॉर्म में चेंज हो जाता है। आयरन रॉड क्या है, एक सॉलिड फॉर्म है। उसी तरह से sublimation of solid ammonium, sublimation process क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस जहां पे solid gets directly converted to vapour, इसको बोलते हैं सब्लिमेशन, ठीक है। ये क्वेश्चन है हिस्ट्री का। हिस्ट्री में भी जो हमारा वैदिक काल है, अर्ली वैदिक काल, उससे रिलेटेड है कि which one of the following is the greatest god of Aryans. तो आपको पता होना चाहिए ग्रेटेस्ट गॉड कौन है, इंद्र है ग्रेटेस्ट गॉड। उस समय पे और क्या क्या चीज़ होते थे, इंद्र को और क्या कहा जाता था, पुरंदर कहा जाता था, मेघवान कहा जाता था, वित्रहन कहा जाता था। दूसरे इंपॉर्टेंट गॉड कौन से हैं, दूसरे इंपॉर्टेंट भगवान अग्नि है, जिनको गॉड ऑफ फायर भी बोला जाता है। 200 हाइम्स जो हैं उनसे उनको एट्रीब्यूटेड है। वरुण जो है तीसरे हैं, मतलब पहले कौन है, इंद्र है, अग्नि है और वरुण, ये तीनों इंपॉर्टेंट देवता थे। Stone cut reservoir has been discovered, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसके लिए है क्योंकि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में धोलावीरा को ऐड किया गया था, धोलावीरा को ऐड किया गया था, इसके लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखेंगे इसका आंसर जो है वो धोलावीरा है। स्टोन कट रिजर्वायर मतलब पत्थर से काटा हुआ एक पानी का रिजर्वायर है वो वहाँ पे, ठीक है, काफ़ी ड्रेन्स मिले हैं वहाँ पे, तो ये धोलावीरा का, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। इसको जो भी फैक्ट्स हैं धोलावीरा का वो इंपॉर्टेंट हो जाता है इस बार के लिए। इसको एक्सकेवेट किसने किया था, जेपी जोशी ने किया था। ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं धोलावीरा के।
अगला सवाल है नाइन्थ मंडल ऑफ ऋग्वेद। जब भी आप नाइन्थ मंडल की बात करेंगे तो किससे होगा? सोम से होगा, अमृत से होगा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। आप जिसके डिटेल है आप एक्सप्लेनेशन में पढ़ लीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं। From which inscription it is known that Skandagupta defeated Huns. ये फैक्ट है जो एकदम से याद होना चाहिए। ये कौन सा पिलर हो जाएगा? भीतरी पिलर इंस्क्रिप्शन में ये कहा गया है कि स्कंदगुप्त ने हुन्स को हराया था। हुनास के अटैक हुआ था ना, तो उसमें स्कंदगुप्त ने डिफीट किया था उनको। आपको गुप्ता पीरियड में पता होना चाहिए कि कौन से रूलर पहले आए, कौन बाद आए, उनका निक नेम्स क्या था। गुप्ता पीरियड से जनरली निक नेम्स पूछे जाते हैं। उसके बाद पूछे जाते हैं कि गुप्ता पीरियड में कौन कौन से लोग हुए जो उस समय साइंस और एस्ट्रोनॉमी में अच्छा काम कर रहे थे, वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। एक और क्वेश्चन पूछता है कि नेपोलियन ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा जाता है स्कंदगुप्त को? नहीं, उनको कहा जाता है समुद्रगुप्त को। आप इनके निकनेम्स जरूर देख लीजिएगा, गुप्ता पीरियड में निकनेम्स इंपॉर्टेंट है। ये काफ़ी काफ़ी ट्रिवियल क्वेश्चन है, ये सब क्वेश्चन स्किप करेंगे हम। फिलोसफी ऑफ रामानुजाचार्य, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी रामानुजाचार्य की एक जो है स्टेच्यू इनॉग्रेट हुई है। ठीक है, ये इनकी फिलॉसफी किस पे डिपेंडेंट थी या इनकी फिलॉसफी को क्या बोलते हैं हम? इनकी फिलॉसफी को बोलते हैं विशिष्ट अद्वैत। जहांगीरी महल किससे रिलेटेड है? जहांगीरी महल जो है वो कौन से फोर्ट से रिलेटेड है, मतलब ये कहाँ पे बना हुआ है? जहांगीरी महल जो है ना, ये महिलाओं के लिए बनाया गया था। कहाँ पे? आगरा फोर्ट में। आगरा फोर्ट में। आगरा फोर्ट क्या था? वो एक किला था मुगल का। वहाँ कौन गए थे? वहाँ अकबर लेके गए थे। और वो जो था वो एक रेस्ट हाउस था, कह सकते हैं। राजपूत वाइफ्स ऑफ अकबर जो थी वो वहाँ पे रेस्ट करती थी। इक्ता सिस्टम किसके द्वारा एबॉलिश किया गया था? तो आपको पता होना है कि इक्ता सिस्टम लाए किसके द्वारा गया था और इक्ता सिस्टम एबॉलिश किसके द्वारा किया गया था। अगर आप देखेंगे तो अलाउद्दीन खिलजी सुल्तान था, वो क्या किया था? इक्ता सिस्टम को एबॉलिश कर दिया गया था। मतलब उसके रिलेटेड काफ़ी पॉजिटिव रिफॉर्म्स भी हैं, जैसे रिवेन्यू को रिलेटेड, प्राइस कंट्रोल के रिलेटेड, सोसाइटी को रिलेटेड, ठीक है। लेकिन उसने कुछ ऐसा ऐसे काम भी किए थे ताकि उनका उसका वर्चस्व जो है सोसाइटी पे बना रहे, उसके लिए उसने इक्ता सिस्टम को ख़त्म कर दिया था। तीन तरह के लैंड होते हैं, इक्ता लैंड, खलीसा लैंड और इनाम लैंड। क्या क्या होते हैं आप देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। अब है अगला क्वेश्चन कि आजमगढ़ प्रोक्लेमेशन किस चीज़ से रिलेटेड है, कौन से इवेंट से रिलेटेड है। So this is important. Azamgarh proclamation जो है वो रिवोल्ट ऑफ 1857 से रिलेटेड है। ये कहाँ पब्लिश हुआ था? ये दिल्ली गजट में पब्लिश हुआ था। कब हुआ था या किस दौरान हुआ था? ड्यूरिंग ग्रेट म्यूटिनी ऑफ 1857 हुआ था। और इसके ऑथर कौन थे? ऑथर बोल सकते हैं कि इसके ऑथर फिरोज शाह थे। फिरोज शाह कौन थे? He was the grandson of Bahadur Shah Zafar. उस टाइम के जो मुगल एम्पायर थे, very weak Mughal emperor Bahadur Shah Zafar, Firoz Shah was his grandson.
ये एक बेहतरीन स्टेटमेंट है, ये पूछा गया है ये किसने बोला है, तो आप देखेंगे कि if God were the tolerate untouchability I would not recognised him as the God at all. ये किसने बोला है? तो this statement was told by Shri Bal Gangadhar Tilak. ये इंपॉर्टेंट है। अगला है कि महात्मा गांधी ने कौन-कौन से सत्याग्रह को लीड किया था, तो आपको याद होना चाहिए। इसका तरीका है याद करने का, सी ए के ई, केक, चंपारण अहमदाबाद खेरा आंदोलन, ठीक है, इसे आप याद कर लीजिएगा, डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। Who was the emperor of India when the British East India was formed in London? ये आपसे ये नहीं पूछा है कि ब्रिटिश जब ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया आया, ये पूछ रहा है कि जब British East India company London में फॉर्म हुआ उस समय एम्परर ऑफ इंडिया कौन था। तो जो अकबर था, अकबर जो थे वो थर्ड मुगल एम्परर थे, ऐसे मुगल एम्परर थे जिन्होंने 1556 से 1605 तक शासन किया था और वही मुगल एम्परर इंडिया में थे जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का फॉर्मेशन लंदन में हुआ था। During the Quit India movement, parallel governments were not established at which place? मतलब जो पैरेलल गवर्नमेंट्स बनी थी, चिट्टू पांडे और सतीश सामंत, वाई बी चौहान, नाना पाटिल ने जो पैरेलल गवर्नमेंट बनाया था, इन ऑप्शंस में से कौन सा नहीं है। इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है, आपको ये बिल्कुल याद होना चाहिए कि बलिया में चिट्टू पांडे, तमलूक या मिदनापुर में सतीश सामंत, सतारा महाराष्ट्र में वाई बी चौहान एंड नाना पाटिल और तालचर ओडिशा में अननोन के द्वारा पैरेलल गवर्नमेंट्स काफ़ी टाइम तक रहे थे। ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है कि political guru of Subhash Chandra Bose कौन थे। कितनी बार बताया गया हमारे क्लासेस में कि political guru of Subhash Chandra Bose जो थे, ही वाज चितरंजन दास। गोपाल कृष्ण गोखले किसके पॉलिटिकल गुरु थे? He was the political guru of Mohandas Karamchand Gandhi. Deepawali declaration किस चीज से रिलेटेड है? दीपावली डिक्लेरेशन है लॉर्ड इरविन से रिलेटेड। क्यों? जो इरविन डिक्लेरेशन आया था लॉर्ड इरविन के द्वारा कब? 31 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को। किससे रिलेटेड? कि आप इंडिया को ब्रिटिश एम्पायर में क्या स्टेटस रखेंगे, ठीक है, तो वो चीज़ है। अब आपको जानना जरूरी है कि लॉर्ड इरविन के टाइम पे क्या-क्या हुआ था, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि उस समय जो था इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल अपने मिड फेज से गुजर रहा था और this is important to know कि उनके टाइम पे काफ़ी कुछ गांधी इरविन पैक्ट हुआ, भगत सिंह को फांसी हुई, ये सब चीज़ें राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज हुए इरविन के टाइम पे। फॉरवर्ड पॉलिसी टुवर्ड्स अफगानिस्तान किसकी पॉलिसी थी? तो ये आप याद रखेंगे कि ये लाइटन की पॉलिसी। इसी तरह से दो तीन क्वेश्चन आता है इससे रिलेटेड, कौन सी पॉलिसी किसकी थी, जैसे मास्टरली इनएक्टिविटी किसकी पॉलिसी थी, तो जॉन लॉरेंस की पॉलिसी थी। इस तरह करके दो तीन चीज़ होता है, ये आपको याद रखनी चाहिए। ये है कि कौन से, जो यहाँ क्वेश्चन में पूछ रहा है ना कि जो भी मुगल के नोबल्स थे या फिर जो राजा हैं या जो आदमी थे उस टाइम, उनका किस एरिया से रिलेशन है। तो देखिए इस क्वेश्चन में आपको काफ़ी क्लियर होगा कि हैदर अली जो है वो मैसूर से रिलेटेड है, ठीक है ना, तो ये बिल्कुल ही सही है। इसमें पूछ रहा है इनकरेक्ट, हैदराबाद निजामुल मुल्क, बंगाल मुर्शिद कुली खान, ये बिल्कुल ही सही है। मार्तंड वर्मा जो है वो अवध से रिलेटेड नहीं है, मार्तंड वर्मा कहीं ना कहीं ये साउथ में थे, तो आप इसको एलिमिनेट कर सकते हैं, इस तरह से ये निकाला जा सकता है। अगला क्वेश्चन है कि इंग्लिश इंडिया कंपनी अपना फर्स्ट ट्रेडिंग सेंटर इस्टेब्लिश करना चाहती थी सूरत में, लेकिन परमिशन जो है रिफ्यूज़ कर दिया गया। किसके द्वारा? मुगल एम्पायर के द्वारा। क्यों रिफ्यूज़ कर दिया गया? मेन प्रॉब्लम क्या है? मेन प्रॉब्लम था कि उसमें पोर्तुगीज़ जो थे वो मुगल एम्पायर को सपोर्ट कर रहे थे और यही पोर्तुगीज़ इनको इंसिस्ट कर रहे थे कि आप इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को फरमान नहीं दीजिए, क्योंकि अगर वो आ जाएंगे तो they will be a competitor to Portuguese. तो इसके लिए Mughal emperor were refusing permission. अब एक देखिए कि इसमें इंपॉर्टेंट है, कैप्टन हॉकिंस आए थे किसके कोर्ट में? जहांगीर के कोर्ट में। कब आए थे? 1609 में आए थे, लेकिन इनको मिला नहीं था। मिला किनको था? सर थॉमस रो को मिला था। जो कैप्टन थॉमस रो आए थे उनको मिला था, जिनको जहांगीर ने परमिशन दे दी इस्टेब्लिश करने की। अब एक चीज़ आपको देखना है कि इंग्लिश खान का टाइटल किसने किसको दिया था, ये आप सर्च करिएगा। With reference to the entry of European powers in India, which of the following is true or not correct? ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन जनरली आते रहते हैं। पोर्तुगीज ने गोवा को कब कैप्चर किया था? पोर्तुगीज ने गोवा को कैप्चर किया था 1510 में। कैसे किया था, कहाँ से किया था? From the rulers of Bijapur किया था। कौन? पोर्तुगीज ने गोवा को रूलर्स ऑफ बीजापुर से 1510 में कैप्चर किया था, 1499 में कैप्चर नहीं किया था। ठीक है, अब पोर्तुगीज़ के रूलर के बारे में थोड़ा थोड़ा है कि अल्बुकर्की है, फिर वहाँ पे फ्रांसिस डे अल्मेडा था, उन सब के बारे में थोड़ा आप देख लें तो that was better. Which is not correctly matched, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप देख लीजिएगा। ये इंपॉर्टेंट इसके लिए है कि जितने भी कॉन्स्पिरेसी केसेस हैं वो कौन से ईयर में हुए हैं वो आपको याद होनी चाहिए और उनकी एक क्रोनोलॉजी आपको याद रहनी चाहिए। ठीक है, ये आप इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ लेंगे, ये समझाने लायक कुछ नहीं है इसमें, टोटली फैक्चुअल इन नेचर है। और उससे रिलेटेड लोग कौन थे, काफ़ी डिटेल तरीके से हमने एक्सप्लेनेशन में दिया है, आप इसको ज़रूर पढ़िएगा दो तीन बार।
In which of the following movements women's participation is considered to be the highest? कौन से मूवमेंट में सबसे ज़्यादा था उनका पार्टिसिपेशन? साल्ट सत्याग्रह में था। मतलब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में जो है, जो औरतें हैं उनका योगदान इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में काफ़ी ज़्यादा था। उसमें क्या कुछ हुआ था वो हमने अच्छे से काफ़ी डिटेल में मेंशन करके दिया है। Which of the following newspapers was started by Gandhi ji in South Africa? आपको पता होना चाहिए, इससे क्या क्या फैक्ट पता होना चाहिए कि गांधी जी साउथ अफ्रीका में कब से कब तक थे, कब से कब तक थे, उन्होंने वहाँ पे कौन-कौन सा न्यूज़पेपर चालू किया, उन, उनके वहाँ पे कौन-कौन से फेजेस थे, उन फेजेस में उन्होंने कौन-कौन से मूवमेंट्स किए, उसके बाद वो साउथ अफ्रीका से कब आए और यहाँ आने के बाद उस डे को आज हम किस नाम से सेलिब्रेट करते हैं, और साउथ अफ्रीका से जब आए तो यहाँ पे उन्होंने कौन से पेपर की शुरुआत की, कौन से न्यूज़पेपर की शुरुआत की। तो अगर आप देखेंगे अफ्रीका में, अफ्रीका में उन्होंने इंडियन ओपिनियन का, की शुरुआत की थी। ये भी एक फैक्चुअल क्वेश्चन है, आता है तो ठीक है, नहीं तो स्किप करना पड़ेगा। Which of the following led a peaceful raid on Dharsana salt factory? Dharsana salt factory पे किन्होंने पीसफुल रेड किया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सरोजनी नायडू एंड मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने धरसाना साल्ट फैक्ट्री में पीसफुल रेड किया था। मतलब अगर धरसाना साल्ट फैक्ट्री का नाम आए तो आपको याद आना चाहिए सरोजनी नायडू एंड अबुल कलाम आज़ाद। अगला टॉपिक है कैबिनेट मिशन प्लान से पूछा है कि कौन सा उसके बारे में सही नहीं है। कैबिनेट मिशन प्लान काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आज़ादी के सबसे करीब था और इसके रिकमेंडेशन पे काफ़ी कुछ चीज़ें बनी थी। तो ये है कैबिनेट मिशन प्लान, ये उन्नीस सौ छियालीस, सोलह मई उन्नीस सौ छियालीस का आया था। ये डेट एकदम से याद रहना है, सोलह मई उन्नीस सौ छियालीस। इसमें तीन लोग थे, कौन-कौन थे इसमें? Lord Pethick Lawrence, secretary of state for India sir Stafford Cripps और ए वी अलेक्जेंडर। ठीक है, ये सब आए थे इंडिया। कब आए थे? चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस को आए थे। तो ये डेट कौन सा है? ये डेट है इनके रिकमेंडेशन का डेट। इनका जो रिकमेंडेशन था वो इन्होंने अपना प्लान जो है वो बताया था सोलह मई को। आए कब थे इंडिया? चौबीस मार्च को आए थे। ये इंपॉर्टेंट है BPSC पॉइंट ऑफ व्यू से। Baba Ramchandra a sanyasi was the leader of which of the following movement? Baba Ramchandra जो थे वो कौन से मूवमेंट में उनका पार्टिसिपेशन था, कौन से मूवमेंट के वो लीडर थे? अगर आप देखेंगे तो वो थे अवध के, पीजेंट मूवमेंट ऑफ अवध जो हुआ था उसके वो लीडर थे। He was a trade union leader थे वो। और अवध किसान सभा उन्होंने ही फॉर्म किया था। किसने? बाबा रामचंद्र ने। ठीक है, क्यों किया था? क्योंकि to fight against the abuses of landlords. और वो एक सन्यासी था जो कि फिजी में एक इंडेंचर्ड लेबर की तरह रहा था। फिजी एक ऐसा कंट्री था जहाँ पे स्लेव्स को भेजा जाता था, वहाँ पे यहाँ से इंडिया से ले आ जाता था लोगों को as a to treat them as slaves, और उनको लेबर की तरह काम कराया जाता था उस टाइम पे।
अच्छा, स्वराज पार्टी जो है कब बना था? आप इसको एलिमिनेट करके बना सकते हैं कि स्वराज पार्टी आप देखेंगे तो 1922-23 के करीब बना था। और इस टाइम पे कौन सा आंदोलन काफ़ी पीक पे था? अगर आप देखेंगे तो इस टाइम पे एक सबसे बड़ा आंदोलन पीक पे था जो कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था। और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो वो एब्रप्टली वापस कर लिया गया था किसके द्वारा? मोहनदास करमचंद गांधी के द्वारा, जिसके बाद काफ़ी नेता लोग खफा थे तो उन्होंने मिलके स्वराज पार्टी बना ली थी, जिसमें नो चेंजर्स और प्रो चेंजर्स में डिवीजन हुआ था कांग्रेस में, ठीक है। तो उसके मेन कौन थे प्रोपोनेंट्स जो थे वो थे बड़े नेहरू, मतलब मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास। चितरंजन दास किसके पॉलिटिकल गुरु हैं? चितरंजन दास सुभाष चंद्र बोस के पॉलिटिकल गुरु हैं। और मोतीलाल नेहरू जो हैं वो कौन है? तो ये हुए कौन? इंदिरा जी के दादाजी। तो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने क्या किया? कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी बना लिया। उसके प्रेसिडेंट कौन बने? प्रेसिडेंट बने सी आर दास। आपने सुना होगा कि भारत माता की पेंटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसको सबसे पहला बात तो बनाया किसने है? उसको बनाया अवनींद्र नाथ टैगोर ने। अब ऐसा क्या चीज़ था जो उनको पुश किया, उनको मोटिवेट किया कि आप भारत माता की इमेज बनाइए? तो जो स्वदेशी मूवमेंट था, स्वदेशी मूवमेंट की जो बयार चली थी पार्टीशन ऑफ बंगाल के बाद, उसके बाद जो बयार चली थी उसमें जो नेशनलिस्ट मूवमेंट हुआ था, उस नेशनलिस्ट मूवमेंट में अवनींद्र नाथ टैगोर ने भारत माता का पोर्ट्रे बनाया और वो भारत माता का पोर्ट्रे जो है एक मोटिवेशन का काम कर रहा था, एकजुटता बनाने का काम कर रहा था लोगों के बीच में, आमजन के बीच में। अब ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन आ गया। ज्योग्राफी का क्वेश्चन क्या है कि नॉर्थ से साउथ बताना है कि कौन से हिल्स नॉर्थ से साउथ में कैसे फ्लो करती हैं, उनका कैसा एग्जिस्टेंस है। ये क्वेश्चन जो है ये काफ़ी बेसिक है और आपको बिल्कुल पता होना चाहिए कि कौन सी हिल्स कहाँ पे हैं। इसको सॉल्व कैसे करें? अब देखिए इसमें से आपको पता है कि नीलगिरी तो वेस्टर्न घाट में है, ठीक है। जो कार्डमम की पहाड़ियाँ हैं, यहाँ इलायची खूब मिलती है, ये कहीं ना कहीं केरला में है, ठीक है। तो आप महादेव को सबसे ऊपर रखेंगे, क्यों? क्योंकि ये पार्ट जो है वो मध्य प्रदेश वाला रीजन है, छत्तीसगढ़ वाला रीजन है, तो अब महादेव को सबसे टॉप पे आप रख लेते हैं। उसके बाद अगर आप नीचे आते हैं तो सबसे पहले क्या आता है? आंध्र प्रदेश। अब इन सब हिल्स में कौन सा हिल जो है आंध्र प्रदेश में है? तो ये नल्लामल्ला हिल्स जो है, नल्लामल्ला हिल्स जो नॉर्दर्न सरकार में पड़ता है, जिसमें काफ़ी रेंजेस हैं, नल्लामल्ला है, वेनुकोंडा है, पलाकोंडा है, तो वहाँ पे जो नल्लामल्ला हिल्स है ये आंध्र प्रदेश में है। तो कहीं ना कहीं आप देखिए महादेव हो गया पहले, उसके बाद हो गया नल्लामल्ला, नीचे हो गया कार्डमम, तीन डन हो गया, ये खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, ये खत्म हो गया। नीलगिरी अन्ना अन्नामलाई नहीं हुआ, अन्नामलाई एज इट इज़ है। महादेव खत्म हो गया। हमारे पास जो बचा बचा नीलगिरी और अन्नामलाई। अन्नामलाई जो है वो तमिलनाडु में आता है, नीलगिरी जो है वो कर्नाटका में आता है। तो ऊपर कौन है? ऊपर कर्नाटका है। तो आप ऐसे लिखेंगे नीलगिरी, फिर आ जाएगा आपका अन्नामलाई। तो इस तरह से सॉल्व किया जा सकता था। अगर एग्जैक्टली भी आपको याद नहीं है तो ये ऑप्शन कहाँ पे है? ये ऑप्शन ए में है, इसलिए ये इसका आंसर हो जाएगा। अब क्रॉप्स को उसके सॉइल से ऐड करना है कि आप देखिए, अब सबसे इंपॉर्टेंट इसको एलिमिनेट कर सकते हैं कैसे कि जो ब्लैक एंड एलुवियल सॉइल है, ब्लैक एंड एलुवियल सॉइल किससे रिलेट करता है? ये आप रिलेट कर सकते हैं कॉटन से। उसके बाद देखिए less fertile and sandy soil है। सैंडी सॉइल कहाँ होगा? राजस्थान में। राजस्थान में सोच देखिए इन सब में से सबसे ज़्यादा क्या होता है? मिलेट्स वहाँ होते हैं। इसको मिलेट से रिलेट कर दीजिए। वन और थ्री, मतलब थ्री फोर में वन थ्री वन थ्री से वन ये दोनों है, और फोर का थ्री, फोर का थ्री ये दोनों में है। बहुत बढ़िया ऑप्शन सेट किया हुआ है। तो अब ए और बी में देखते हैं क्या है। ए और बी में अगर देखेंगे कि एलोवियल सॉइल और लोमी सॉइल, एलुवियल सॉइल कहाँ हो जाएगा? एलुवियल सॉइल हो जाएगा वीट, जहाँ पे हम लोग रह रहे हैं अभी, बिहार, यूपी, ये सब बेल्ट जो है एलुवियल सॉइल वाला, यहाँ पे वीट ज़्यादा होगा। इसके लिए ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, आप इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो देख लीजिएगा। अगला सवाल जो है वो वर्ल्ड ज्योग्राफी से है। सवाल है कि वेस्टर्न कॉर्डिलेटरा जो है कौन से कॉन्टिनेंट में है? तो वेस्टर्न कॉर्डिलेटरा जो है वो नॉर्थ अमेरिका में है। कालगुरली और कुलगर्दी एरिया जो हैं किसके लिए फेमस हैं? गोल्ड माइंस के लिए फेमस है, ये आप याद रखेंगे। अगर ये फेमस हैं तो ये कौन से कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं, ये कौन से कॉन्टिनेंट में प्रेजेंट हैं? तो कालगुरली और कालगुर्दी जो एरियाज हैं वो ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट में है, ये आप याद रखिए। इनके बारे में काफ़ी डिटेल दी गई है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये तो एकदम याद रख लीजिएगा कौन सा लाइन किस चीज़ को डिवाइड करता है वो इसमें क्लियरली स्पेसिफाइड है। अब क्वेश्चन है ग्रासलैंड से, हमने क्वेश्चन देख लिया किससे था, पहला माइंस से था, फिर किससे आ गया इंटरनेशनल बाउंड्री लाइन कौन कौन सी है, उसके बाद आ गया हमारा एक ग्रासलैंड से क्वेश्चन। आपको पता होना चाहिए कि कौन से ग्रासलैंड्स हैं दो टाइप के और वो ग्रासलैंड्स कहाँ कहाँ हैं। ये दोनों अगर इंपॉर्टेंट याद है तो इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे, कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम आ जाते हैं पॉलिटी पे। पॉलिटी क्या है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसमें गवर्नर की चर्चा की गई है और स्टेट के संदर्भ में अगर देखें तो गवर्नमेंट गवर्नर का बहुत बड़ा रोल होता है और गवर्नर काफ़ी कुछ कंट्रोल करता है क्योंकि वो सेंटर का एक एजेंट होता है। तो गवर्नर चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट करता है। ये एक जानकारी यहाँ से निकल कर आई कि चीफ मिनिस्टर को कौन अपॉइंट करता है? गवर्नर अपॉइंट करता है। मुख्यमंत्री को अपॉइंट कौन करता है? राज्यपाल करता है। राज्यपाल नियुक्ति करता है। तो कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है ये? ये लिखा हुआ है आर्टिकल एक सौ चौंसठ में। मतलब नीतीश कुमार जी को फग्गू चौहान जी ने किस आर्टिकल के अंदर अपॉइंट किया है? तो नीतीश बाबू को जो फग्गू चौहान ने किया है एक सौ चौंसठ आर्टिकल के अंदर सीएम की अपॉइंटमेंट की है, उनकी अपॉइंटमेंट की है। ओथ ओथ एंड अफर्मेशन वगैरह अगले आर्टिकल में हो सकता है, लेकिन एक सौ चौंसठ जो है ये पर्टिकुलरली अपॉइंटमेंट की बात करता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तिरासी नंबर क्या है कि सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी का कंसेप्ट जो है, इसका जो आइडिया है वो किस चीज़ में पाया जाता है? सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी को किस चीज़, कौन सा ऐसा चीज़ है जो प्रमोट करता है? क्या ये प्रियम्बल करता है, क्या ये फंडामेंटल राइट करता है, ड्यूटी करता है, डीपीएसपी करता है? आप छोटे शब्दों में आप समझा देता हूँ इसको। देखिए प्रियम्बल क्या होता है? प्रियम्बल एक किताब का इंडेक्स है। ये क्या बोलता है संविधान में कि जो सब पूरा संविधान है ये इतने पन्नों का है, लेकिन चलो हम एक पेज में इसको निपटा देते हैं। संविधान क्या बोलता है कि हमारे अंदर कौन-कौन सी फिलॉसफी है, हमारे अंदर कौन-कौन से ऐसे प्रिंसिपल हैं जिनके बेसिस पे हमारे संविधान को डिज़ाइन किया गया है। ठीक है, ये ये भी बताता है कि ये लागू कब हुआ, इसके सोर्स ऑफ अथॉरिटी जो है, इसका जो सोर्स है पावर का वो कौन है, ये सब बातें कौन बताता है? प्रियम्बल। तो ये कहीं भी सोशल इकोनॉमिक डेमोक्रेसी की बात नहीं करता है, ये सिर्फ एक वर्ड लिखता है, जस्टिस वाला वर्ड लिखता है, लेकिन ये एग्जैक्टली उस चीज़ को डिनोट नहीं करता है। फंडामेंटल राइट क्या है? ये हमारे मौलिक अधिकार हैं, ये ऐसे अधिकार हैं जिसको, जिसके हनन के अगेंस्ट में हम कोर्ट जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के पास इसकी एक रिट जुरिस्डिक्शन है। उस रिट जुरिस्डिक्शन के अंदर आप किसी भी सुप्रीम, आप सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्ट जा सकते हैं अपने फंडामेंटल राइट्स के वायलेशन केस लेके। हाई कोर्ट के पास भी इसकी जुरिस्डिक्शन है और वो ज़्यादा बड़ी है, उसका हाई कोर्ट की जो रिट जुरिस्डिक्शन है वो ज़्यादा बड़ी है सुप्रीम कोर्ट से। खैर यहाँ पे फंडामेंटल राइट जो है वो हमारे मौलिक अधिकार हैं जो आर्टिकल 12 से 35 में लिखे गए हैं। ये पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को बूस्ट करता है। फंडामेंटल ड्यूटी क्या है? फंडामेंटल ड्यूटी है कि हम क्या कर रहे हैं, हमको क्या करना चाहिए। ठीक है, हमको क्या करना चाहिए ये कौन बताएगा? ये फंडामेंटल ड्यूटी बताएगा। क्या ये संविधान चालू होने के टाइम पे था? नहीं था। ये कब ऐड किया गया? ये ऐड किया गया फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट नाइनटीन सेवेंटी, 1976। तो directive principle of state policy क्या है? ये जो था ये संविधान बनाने के समय में ही डाला गया था। ऐसा बोला गया था कि ऐसे अभी बहुत सारी चीज़ें बची हुई हैं जो हमारे संविधान में नहीं डाला है, क्योंकि हमारे पास इतने ना तो इकोनॉमिक रिसोर्स है, ना हमारे पास उतनी इंटेलेक्चुअल रिसोर्स है, मतलब कि हम उतने अभी इवॉल्व नहीं हुए हैं कि उन सब चीज़ों को लागू किया जाए। तो उसके उस जगह पे हम लोगों ने directive principle of state policy को डाला गया। उसी directive state of principle of state policy में कहा गया कि सरकार को क्या करना चाहिए वो उसमें लिखा हुआ है, सरकार को किस दिशा में सोचना चाहिए वो उसमें लिखा हुआ है, सरकार की पॉलिसी डायरेक्शन क्या होनी चाहिए वो लिखा हुआ है किसमें, directive principle of state policy में। इसलिए ये क्या करता है, these are meant for promoting the idea of social and economic democracy. Social and economic democracy कौन इंश्योर करेगा, ये इंश्योर करेगा government of the day. And government of the day की गाइडिंग लाइट क्या होती है, डीपीएसपी होती है। अब पूछ रहा है थर्ड टीयर ऑफ गवर्नमेंट जो है कौन से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा ऐड की गई है। ये तो बिल्कुल पता होना चाहिए क्योंकि ये रिलेटेड है किससे, हमारे पंचायत से, हमारे म्यूनिसिपैलिटी से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सी एंड डी, सेवेंटी थर्ड से अलग अलग और सेवेंटी फोर्थ से अलग। ठीक है, सेवेंटी थर्ड से क्या हुआ था, सेवेंटी थर्ड से हमने पार्ट नाइन ऐड किया था और इस पार्ट नाइन से शेड्यूल अलेवन ऐड हुआ था और शेड्यूल अलेवन क्या बोला था कि हम पंचायत की स्टैब्लिशमेंट करते हैं। सिमिलरली सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट जो था इसने कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन दिया था किसको, म्यूनिसिपैलिटी को, यानी कि अर्बन लोकल गवर्नमेंट जिसका भी इलेक्शन हो रहा था। और क्या ये क्या ऐड किया था, ये पार्ट नाइन ए ऐड किया था और एक नया शेड्यूल नाम जो कि शेड्यूल ट्वेल्व है वो कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया था। अब आते हैं कुछ हिस्ट्री क्वेश्चन से, और ये क्वेश्चन जो है काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस रहेंगे, बिहार स्पेशल से रिलेटेड है ये क्वेश्चन कि who was made the commander of Dhruv Dal. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये क्विट इंडिया मूवमेंट के आसपास जो इश्यूज होते हैं, इश्यूज चलते हैं, उससे रिलेटेड है। तो ये जयप्रकाश नारायण जो थे हमारे, उनको कमांडर बनाया गया था ध्रुव दल का। इसकी जो स्टोरी है वो वीडियो में काफ़ी अच्छे से रोहित सर ने बताई हुई है, आप उसको देख सकते हैं। और जो भी ऑप्शंस में है इनमें, जैसे बलदेव सहाय थे, ठीक है, ये अटॉर्नी जनरल थे और इन्होंने इस्तीफा दे दिया था एट्रोसिटी जो हुई थी 1942 में उसके बाद। उसी तरह से राम मनोहर लोहिया इंपॉर्टेंट है, ब्रजकिशोर प्रसाद जिनका नाम काफ़ी प्रोमिनेंस में आता है चंपारण के स्ट्रगल में, चंपारण के सत्याग्रह में, तो ये इनके बारे में भी थोड़ा यहाँ लिखा हुआ है, आप पढ़ लेंगे। Who founded the Patna Yuvak Sangh in 1927। देखिए 1927 का जो टाइम था ये बिहार के लिए काफ़ी बढ़िया टाइम था, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी कुछ ऐसे कार्य हुए थे जो ऑल ओवर इंडिया से यूनिक थे, क्योंकि स्टूडेंट का वर्चस्व उस समय बहुत था और यहाँ एजुकेशन को काफ़ी वैल्यू दी जा रही थी उस टाइम पे। तो काफ़ी संघ बने थे, युवक संघ और इस तरह से लेके, तो पटना युवक संघ जो है this was founded by M N Roy. He was also included in the delegation to the Communist International में जो डेलीगेशन गया था उसमें जो इंक्लूडेड थे आदमी वो एम एन रॉय थे। उनकी फेमस बुक जो है उनका उसका नाम क्या है, India in transition.
तो जैसा मैंने बताया कि बहुत सारे संघ बने थे, इसमें पटना युवक संघ है, बिहार युवक संघ है और पाटलिपुत्र युवक संघ है। पटना युवक संघ पहले बना था, फिर बिहार युवक संघ, उसके बाद पाटलिपुत्र युवक संघ। पटना युवक संघ के कर्ता धर्ता या उसके निर्माता कौन थे? एम एन रॉय थे। प्रोफेसर ज्ञान शाह ने बिहार युवक संघ का निर्माण किया था, निर्माण करवाया था या संगठित किया था। पाटलिपुत्र युवक संघ का जो है रामवृक्ष बेनीपुरी और अंबिका कांत सहाय ने उसको बनाया था, उसको कंसोलिडेट किया था। अब ये सत्येंद्र नारायण सिन्हा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इस बार भी ये क्वेश्चन पूछा है कि who was the first governor of Bihar. तो ये देखिए he was the first governor of Bihar, और फिर से इससे क्वेश्चन जरूर आएगा क्योंकि दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और इससे रिलेटेड ऐसे फैक्ट्स हैं जो सामने तो हैं पर छिपे हुए रहते हैं, तो आप इसको जरूर देखिएगा because he he is considered to be one of the important because Bihar के होके उन्होंने, बिहार से रिलेट होके उन्होंने पहला इंडियन थे, वो फर्स्ट इंडियन थे जो ब्रिटिश मिनिस्ट्री के पार्ट हुए थे, वाइसराय एग्जीक्यूटिव काउंसिल के पार्ट हुए थे। इसलिए सत्येंद्र नारायण सिन्हा को बुलाया नहीं जा सकता, उनको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप बिल्कुल भी इनको याद रखेंगे। अब ये कुछ टाइटल्स हैं और उनके अगेंस्ट नाम है, ये भी अक्सरता पूछे जाते हैं कि जैसे अजात शत्रु है, अजात शत्रु किसको कहा जाता है? अजात शत्रु कहा जाता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, राजेंद्र बाबू को कहा जाता है अजात शत्रु। उसी तरह से बिहार केसरी किसको कहा जाता है? बिहार केसरी कहा जाता है हमारे राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को। उसी तरह से अगर देशभूषण देखें, देशभूषण कहा जाता है मजहरुल हक को। बिहार विभूति किनको कहा जाता है? बिहार विभूति कहा जाता है अनुग्रह नारायण सिंह को, जो कि हमारे first deputy chair chief minister थे। अगला सवाल भी काफी इंपॉर्टेंट है Bihar special point of view से। ये कहता है कि who led the Ambari Satyagraha in 1939। Ambari Satyagraha 1939 में किसने लीड किया था? देखिए उस टाइम पे कुछ तीन चार आदमी थे जो काफ़ी पॉपुलर थे, उनका किसी न किसी एरिया से रिलेशन रहा था, जैसे राहुल संकृत्यायन है, स्वामी सहजानंद, मोहम्मद जुबैर, स्वामी विद्यानंद, इनका किसी न किसी एक पर्टिकुलर मूवमेंट से ताल्लुक रहा था। और इससे सवाल भी आ जाते हैं, जैसे देखिए राहुल संकृत्यायन के बारे में, इनका बर्थ प्लेस आजमगढ़ में है, लेकिन इनका वर्क प्लेस जो था वो सारण जिला में था। इनको वोल्गा से गंगा उनके द्वारा लिखा गया है। तिब्बत में सेव वर्षा मेरी यूरोप यात्रा, फादर ऑफ इंडियन ट्रेवलॉग इनको बोलते हैं। और बुद्धिज्म के प्रति इनका जो इंक्लिनेशन था उसके कारण इनका नाम राहुल पर आया और राहुल से इनको राहुल संकृत्यायन भी बोलते हैं। इसी तरह से मोहम्मद जुबैर के बारे में है, वो इसी तरह स्वामी विद्यानंद के बारे में है। स्वामी विद्यानंद ऐसे आदमी थे जो he was the one of the most important peasant leader during the non-cooperation movement. जितने भी पीजेंट लीडर हुए आप देखेंगे कहीं ना कहीं वो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के आसपास काम कर रहे थे, लेकिन Swami Vidyanand was one among them who who work during the during only the even the non cooperation movement के टाइम पे ही वो as a peasant leader active थे।
ठीक है, अब उनका आपको याद रखना है कि जो लीडर हैं उनका वर्क प्लेस कहाँ है, वो किस एरिया से में ज़्यादा अपना एफर्ट डालते हैं, किस एरिया में अपना ज़्यादा काम करते हैं। तो उसी तरह से अगर देखेंगे तो अंबारी सत्याग्रह लीड किया गया था राहुल संकृत्यायन के द्वारा। राहुल संकृत्यायन का एरिया कौन सा है? राहुल संकृत्यायन करते थे, he was active in Saran district. उसी तरह मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्ण सिंह जो थे वो मुंगेर रीजन में काफ़ी एक्टिव थे। उन्होंने किसान सभा का फॉर्मेशन किया था 1922 के समय पे। बाद में वही जाके बहुत बड़ा एक ऑल इंडिया किसान सभा के फॉर्म में तब्दील हुआ था ऑल इंडिया लेवल पे। अब दूसरा क्वेश्चन है कि when did the Simon Commission arrived in Bihar. देखिए ये सारा क्वेश्चन जो है, सारा क्वेश्चन हमारे बिहार स्पेशल के जो वीडियोस हैं वो still they are available on the YouTube, you can go and see, वो सब फ्रीली अवेलेबल है और ये सब क्वेश्चन उसमें काफ़ी अच्छे से कवर्ड है। Who when did the Simon Commission arrived in India? Simon Commission Bihar में कब आया? तो साइमन कमीशन बिहार आया था 12 दिसंबर 1928 को। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि साइमन कमीशन को बिहार, जो साइमन कमीशन का जो अगेंस्ट जो प्रोटेस्ट हुआ था उसको बिहार से कौन लीड कर रहे थे? तो उसको लीड कर रहे थे हमारे देश के प्रथम deputy chief minister Anugrah Narayan Singh, वो लीड कर रहे थे साइमन कमीशन के अगेंस्ट वाले प्रोटेस्ट को। साइमन कमीशन की क्या खासियत थी? वो सेवन मेंबर कमीशन था, उसमें कोई भी इंडियन मेंबर नहीं था और उसको बॉयकॉट करने का डिसीजन कौन से सेशन में लिया गया? उसको बॉयकॉट करने का डिसीजन लिया गया था मद्रास सेशन में। मद्रास सेशन कहाँ हुआ था? 1927 में हुआ था, जिसका चेयरमैन कौन थे? एम ए अंसारी थे। वही एम ए अंसारी के चेयरमैनशिप में जो कांग्रेस का सेशन हुआ था उसी में यह तय किया गया था कि साइमन कमीशन का विद्रोह किया जाए, साइमन कमीशन के अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया जाए और साइमन गो बैक के नारे लगे थे। इसी के बाद लाला लाजपत राय को लाठियां खानी पड़ी थी, जिसके कारण उनका देहांत हो गया था। Who was the second satyagrahi in the Bihar of the individual satyagraha? ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन क्योंकि इस बार आया था कि इंडिविजुअल जो इंडिविजुअल सत्याग्रह हुआ था उसके थर्ड सत्याग्रही कौन थे, और वो टॉपिक हमने डायरेक्टली अपने वीडियो में कवर किया था। मॉडर्न हिस्ट्री के वीडियोज में जो निखिल सर ने लिया है उसमें एक्सप्लिसिटली मेंशन था कि third person who took the individual satyagraha was कौन थे वो। ये क्वेश्चन बोल रहा है कि who was the second satyagrahi in the Bihar, तो सेकंड सत्याग्रही कौन थे? सेकंड सत्याग्रही थे हमारे प्रथम deputy chief minister Anugrah Narayan Singh. प्रथम सत्याग्रही कौन थे? श्री कृष्ण सिंह, और सेकंड थे अनुग्रह नारायण सिंह। जो थर्ड सत्याग्रही की बात हम कर रहे थे, जो इस बार का सवाल था, उसका ब्रह्मदत्त। ब्रह्मदत्त जो थे वो थर्ड सत्याग्रही थे इंडिविजुअल सत्याग्रह में। अगला क्वेश्चन जो है ये है कि फार्मर फार्मर्स लीडर या फिर जो भी एक्टिव लीडर्स थे बिहार के, उनका कौन से जिले से उनका रिलेशन था, ये सवाल है। जैसे इसमें स्वामी सहजानंद, कार्यानंद शर्मा, राहुल संकृत्यायन और यदुनंदन शर्मा, इसको करेक्टली मैच करना है।
तो अब देखेंगे कि स्वामी सहजानंद जो है वो बिहटा में एक्टिव थे, कार्यानंद शर्मा मुंगेर में थे, राहुल संकीर्तन मुंगेर में कार्यानंद शर्मा के साथ साथ मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्ण सिंह भी थे। राहुल संकृत्यायन जो है वो सारण और दरभंगा में एक्टिव थे, यदुनंदन शर्मा जो है वो गया में एक्टिव थे। सबके बारे में काफ़ी डिटेल से हमने कवर किया है, आप इसको देख सकते हैं इसमें। When was the Padma Shri given to Phanishwar Nath Renu? Phanishwar Nath Renu अभी क्यों इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन हमने क्यों सिलेक्ट किया, इसलिए सिलेक्ट किया क्योंकि इनकी जो किताब है, तो इस बार फणीश्वर नाथ रेणु इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि फणीश्वर नाथ रेणु की एक जो काफ़ी पॉपुलर किताब है, काफ़ी इनके सिग्नेचर किताब है, वो है मैला आंचल। मैला आंचल को इस बार जापानीज लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया जा रहा है, जिसका नाम है दोरोनो सुसो, उस नाम से ट्रांसलेट किया गया है, इसलिए इनके बारे में पढ़ना जरूरी है। इनके बारे में सारी डिटेल यहाँ दी गई है। हमारा कंसर्न क्या है, इस क्वेश्चन ने पूछा है कि when was the Padma Shri given, तो 1970 में, 1970 में इमरजेंसी से पहले 1970 में इनको पद्मश्री दिया गया था। ठीक है, ये याद रखना है। अगला सवाल जो है वो है कि त्रिपुरी क्राइसिस, त्रिपुरी क्राइसिस का आपका नाम लेंगे तो आपको याद आना आ जाना चाहिए कि Tripuri crisis is related to Subhash Chandra Bose. क्या हुआ था उसमें? सुभाष चंद्र बोस और पट्टाभी सीतारमैया का जो इशू था वो वाला इशू हुआ था उसमें। तो क्वेश्चन है कि which big leader of the Bihar was elected the president of the Congress. उस समय पे जब एक त्रिपुरी क्राइसिस हुआ तो कौन से ऐसे लीडर थे जिनको प्रेसिडेंट बनाया गया कांग्रेस का? उसमें प्रेसिडेंट बनाया गया था किसको? राजेंद्र प्रसाद को। तो उसमें इशू क्या हुआ था कि सुभाष चंद्र बोस को जो है ना दूसरी बार वो चुनाव जीत गए थे, लेकिन उनको जो वो काम करने का तरीका था वो तरीका ऐसा था कि जो वर्किंग कमेटी थी, कांग्रेस वर्किंग कमेटी थी, उसको सुपरसीड कर रहे थे। वो उनकी बातों को नहीं समझ रहे थे और वो अपन वो चाह रहे थे कि जो कांग्रेस वर्किंग कमेटी है उनके ख्यालों को, उनके विचारों को ही माने। तो उसमें थोड़े डिफरेंसेस थे, उन डिफरेंसेस को लेके उनको जीतने के बाद भी उन वो जो है उनको समर्थन प्राप्त नहीं हुआ गांधी जी का, और उनको अपने त्यागपत्र देना पड़ा और जो प्रेसिडेंट पद है वो नहीं संभाल पाए। बाद में राजेंद्र प्रसाद को प्रेसिडेंट बना दिया गया कांग्रेस का। तो ओवरऑल राजेंद्र प्रसाद ने देखें तो तीन सेशन किया है, बॉम्बे सेशन, त्रिपुरी सेशन, और जब जेबी कृपलानी ने उन्नीस सौ सैंतालीस में रिजाइन किया, आज़ादी के समय जेबी कृपलानी ही कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे, और जब उन्होंने रिजाइन किया तब वो कार्यभार संभाला श्री डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। ठीक है, अब इससे रिलेटेड फैक्ट जो भी है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि राजेंद्र प्रसाद पहली बार गांधी जी को कब मिले थे? उन्नीस सौ सोलह में मिले थे लखनऊ सेशन में, जिसके इस लखनऊ सेशन के प्रेसिडेंट कौन थे? अंबिका चरण मजूमदार। अब लखनऊ सेशन में क्या क्या हुआ था? दो चीज़ें हुई थी, एक एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट साथ हुए थे, एक क्या हुआ था, मुस्लिम लीग और कांग्रेस में भी सुलह हो गई थी, क्योंकि वर्ल्ड इवेंट्स जो थे वो मुस्लिम लीग को कांग्रेस सुहा नहीं रही थी कैसे भी, तो उस तरह से लेकर उन दोनों में काफ़ी जुड़ाव हो गया था। अब इनकी तीन किताबें हैं, एक किताब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऑलरेडी पूछ चुका है, इंडिया डिवाइडेड। इसी किताब में उन्होंने, यही एक बेहतरीन किताब है राजेंद्र प्रसाद के द्वारा, जिसमें उन्होंने कहा है मिंटो को कि he was the father of Pakistan. उनकी दो और किताबें हैं, इकोनॉमिक्स ऑफ गांधी और गांधी इन चंपारण। ये तीनों किताब काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पूछ चुका है, ये दोनों काफ़ी जल्दी पूछ सकता है। आपको इंडिया डिवाइडेड और इंडिया अनडिवाइडेड में कंफ्यूजन नहीं होना है, या अनडिवाइडेड इंडिया में भी कंफ्यूजन नहीं होना है। सबके अलग अलग राइटर हैं। राजेंद्र प्रसाद जो हैं वो इंडिया डिवाइडेड लिखते हैं। ये क्वेश्चन जो है ये मॉडर्न सॉरी मेडाइवल हिस्ट्री का है, इसमें किताबें हैं और यहाँ पे उसके राइटर हैं। ये भी काफ़ी प्रिविलेंट क्वेश्चन रहता है, इसलिए ये मैच ऑफ द फॉलोइंग है, आप देख लीजिएगा। फैक्चुअल है, काफ़ी फैक्चुअल है, ये आपको पता भी होना चाहिए। ये क्वेश्चन जो है, इस क्वेश्चन को आप देखेंगे, हमने काफ़ी अच्छे से अपने वीडियो में कवर किया है, जो हमारा एंशिएंट हिस्ट्री का बिहार स्पेशल वीडियो है, इसमें ये क्वेश्चन अच्छे से कवर्ड है। और इस तरह के क्वेश्चन BPSC एकदम से कवर करती है। ये ज़्यादा फैक्चुअल नहीं है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं इसमें जो इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट हो जाती हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि उस समय का जो हिस्ट्री पीरियड है, जो भी जानकारियाँ हमारे पास हैं, उस समय की हिस्ट्री जो है कहीं ना कहीं बिहार के इर्द गिर्द ही घूमती है। तो इसमें सही स्टेटमेंट जो देखें क्या था, Jivaka was the court physician of Haryanka dynasty, ठीक है। और दूसरा सही ऑप्शन क्या है इसमें, Makkhali was was the founder of Ajivika sect. अब जीवक कौन था, क्या ये बिंबिसार का पुत्र था, ठीक है। इसके बारे में जानने के लिए अगर और डिटेल में जानना है तो वीडियो को देखिए। आप फिलहाल इसमें आंसर देख लीजिए क्या है, और डिटेल में आप पढ़ सकते हैं। इसमें जो एक्सप्लेनेशन है उसमें भी काफ़ी कुछ दिया हुआ है। और जैसा मैं हमेशा कहता हूँ कि कोई भी एजेस में, कोई भी एरा में कोई भी लीडर है, कोई भी बड़ा अगर महा हुए, वो डायनेस्टी के फाउंडर हैं या उस डायनेस्टी के किंग हैं, तो उनका जो उपनाम है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ भी उपनाम पूछा है कि सेनिया किसको बोलते थे, या अगले एक जगह दिया है कि कुनिक किसको बोलते थे, अजातशत्रु को कुनिक बोलते थे। सेनिया किसको बोलते थे, बिंबिसार को सेनिया बोलते थे क्या? बिंबिसार को सेनिया बोलते थे, यस, बिंबिसार को सेनिया बोलते थे। ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ बिहार पूछा है, बिहार ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, काफी सिंपल है, ये एकदम से फैक्चुअल है, समझाने लायक कुछ नहीं है। Who among the following is incorrect, इसमें गलत कौन है ये पूछ रहा है। सवाल है वो बिहार की ज्योग्राफी से रिलेटेड है, और इसमें आपको जानकारी क्या होनी चाहिए कि बिहार के कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट, बिहार के कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट कौन-कौन सी कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का जवाब आप अच्छे से दे सकते हैं, काफी सिंपल क्वेश्चन है, आप इसको देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है वो सेंसस से है और वो बिहार सेंसस से है। क्वेश्चन है कि as per census 2011 the correct order of districts of Bihar in ascending order of sex ratio. ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए है क्योंकि इस बार जो एक क्वेश्चन पूछा था उसमें लोग हाईएस्ट याद करता है या सेकंड याद करता है, इस बार जो है वो ऑर्डर पूछ दिया था, ठीक है। इसके लिए हमने इस टाइप के क्वेश्चन को कंसिडर किया है। अब देखिए अगर आप सेक्स रेशियो देखेंगे बिहार का तो ये 918 फीमेल पर थाउजेंड मेल है एज पर सेंसस 2011। अब इसी सेंसस 2021 वाला पब्लिश नहीं हुआ, कोरोना के कारण लेट हुआ था। देखिए इसको आप एलिमिनेशन से भी रिमूव कर सकते हैं, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। कैसे एलिमिनेशन से सॉल्व कर सकते हैं समझिए। आपको एक चीज़ तो पता होगा कि गोपालगंज का सेक्स रेशियो सबसे ज़्यादा है, तो एक ये पॉसिबल है कि ये पॉसिबल है। गोपालगंज सबसे कम है तो पॉसिबल ही नहीं है। यहाँ गोपालगंज से ज़्यादा मुंगेर है। आप जानते हैं मुंगेर, मुंगेर बहुत ही बदनाम है सेक्स रेशियो में क्योंकि वो सबसे कम है, तो इसी बदनामी के कारण इसको हम हाईएस्ट दे नहीं सकते। जब हाईएस्ट दे नहीं सकते तो ये भी ऑप्शन हमारा खत्म हो गया। अब हमारे पास दो ऑप्शन है देखिए, ठीक है। अब आपको पता है एक और चीज़ कि Munger has the lowest sex ratio. जो मुंगेर होगा सबसे निचले तल्ले पे होगा, ये ऊपर जा ही नहीं सकता है, तो यहाँ पे कैसे बीच में आ गया? तो आंसर यही होगा, है ना। कैसे हमने इसको सॉल्व किया? एलिमिनेशन से, सिंपल है। हमको दो चीज़ पता है, गोपालगंज हाईएस्ट है और मुंगेर लोएस्ट है, ठीक है। अब देखिए गोपालगंज हाईएस्ट है, अगर गोपालगंज हाईएस्ट है तो यहाँ आप कैसे रख दिए इसको, ये खत्म हो गया। गोपालगंज हाईएस्ट है तो यहाँ कैसे रख दिए? और दूसरी बात ये भी कि मुंगेर तो बदनाम है, मुंगेर बदनाम है तो इसको ऊपर क्यों बिठा के रखे हैं, इसको हटा दिए। अब ये दोनों हट गया। अभी देखिए दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है कि गोपालगंज का सेक्स रेशियो सबसे ज़्यादा है। अब गोपालगंज का यहाँ सेक्स रेशियो तो सबसे ज़्यादा है और मुंगेर का सबसे कम है, ये भी हमको मालूम है, लेकिन यहाँ मुंगेर बीच में है, मुंगेर को तो इधर रहना था ना, तो ये भी खत्म हो गया। तो अगर आप बाकी का नहीं जानते हैं, सिर्फ ये दोनों ऑप्शन से आप इसको आंसर तक पहुंच सकते थे। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन फ्रेम किया हुआ है। एज पर सेंसस, ये भी सेंसस का क्वेश्चन है कि district of Bihar is the highest scheduled tribe population. ये बिल्कुल ही फैक्चुअल क्वेश्चन है और इसको याद रखेंगे आप कि वेस्ट चंपारण में क्या है ना कि जो हाईएस्ट शेड्यूल्ड ट्राइब का पॉपुलेशन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सेंसस 2011 के अनुसार correct order of district of Bihar in the ascending order of average literacy के टर्म्स में असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है बिहार में। अब अगर देखिए, अगर लिटरेसी की बात करें तो इसमें भी टॉप में कौन आ जाता है, इसको भी देखिए एलिमिनेशन से बना सकते हैं। टॉप में कौन आता है, टॉप में आ जाता है रोहतास, और लोएस्ट में कौन आता है, लोएस्ट में आ जाता है आपका, और पूर्णिया जो है इसका लोएस्ट लिटरेसी है एवरेज लिटरेसी। हमको टॉप पता है, लोअर पता है। अब देखिए टॉप जहां है वो रहेगा, लोअर जहां आगे रहेगा उसको हटा देंगे। या देखिए रोहतास बीच में डाल के रखा है, यहाँ कम डाल के, इसको इसको तो पहले ही हटा देंगे। अब देखिए पूर्णिया है, पूर्णिया लोएस्ट में है, तो यहाँ बीच में क्या कर रहा है ये, है ना, इसको तो लास्ट में होना चाहिए, इसलिए ये आंसर होगा। अब देखिए सिर्फ आप जानते थे हाईएस्ट और लोएस्ट, लेकिन आपने निकाल लिया, रिड्यूस कर लिया उससे आंसर। तो इससे क्या सबक मिलता है? इससे सबक मिलता है हमको कि हमको जो याद है उससे आंसर तक पहुंचना है, ना कि हमको और ज़्यादा फैक्ट रखने की ज़रूरत है। जितना हमको पता है उससे हम कोशिश करेंगे कि आंसर तक अराइव करें, आंसर तक पहुंचें। अब ये कुछ फैक्ट्स हैं सेंसस के, वो आप देख लीजिएगा। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे एक क्वेश्चन इस बार पूछा है, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा है कि who was the first governor of Bihar. तो उसी तरह देखें तो who was the first governor of Bihar in the independent India, तो he was the Jairam Das Daulatram. उसी तरह से श्री कृष्ण सिंह के बारे में देखें तो he was the first chief minister of Bihar. अब बी का वन हो गया हमारे पास, तो बी का वन हम कहाँ पे देखेंगे? बी का वन यहाँ पे है हमारे पास, बस एक यही है, इसलिए आंसर हो गया ये। और बाकी डिटेल आप पढ़ सकते हैं। Who is currently the speaker of Bihar Legislative Assembly, ये बिल्कुल जानना चाहिए आपको। अवध बिहारी चौधरी जी हैं बिहार के स्पीकर। आपको बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली में जो भी इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट वर्किंग और प्रोमिनेंट हैं, उनको हमको याद करना है क्योंकि उससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आता है। अवध बिहारी चौधरी जो हैं सिवान कंस्टिट्यूएंसी से, आरजेडी से एमएलए हैं और वही जो हैं वो स्पीकर हैं बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली के। विजय कुमार सिन्हा जो हैं बीजेपी के, वो क्या है अभी लीडर ऑफ ऑपोजिशन है बिहार में। और Tejashwi Yadav is the deputy chief minister of Bihar. Samrat Choudhary क्या है? Samrat Choudhary is the leader of opposition in Bihar Legislative Council. ये सीडीपीओ में आया था क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आईएफएसआर का है, आईएफएसआर का है। ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, डायरेक्ट फैक्चुअल है, इसमें कुछ हम कर नहीं सकते। इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन कितना है, ये एकदम सिली क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, नहीं आए तो तैयारी मत करिए, सिंपल बात है। ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है इकोनॉमिक सर्वे से, आपको बिल्कुल पता होना चाहिए कि which among the following is not among the most attractive industries for industrial investment. Industrial investment में आप देखेंगे तो एथेनॉल है, फूड प्रोसेसिंग है, रिन्यूएबल एनर्जी है, लेकिन लेदर नहीं है। ये हमारा कौन बोलता है? ये हमारा इकोनॉमिक सर्वे बोलता है।
ये क्वेश्चन जो है ये इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है और थोड़ा इसमें करंट अफेयर का तड़का लगा दिया है। क्या किया है कि जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, जो सर्विस सेक्टर है, जो प्राइमरी सेक्टर है, मतलब प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी का कितना कितना परसेंट बिहार की इकोनॉमी में योगदान है, लंबे चौड़े स्टेटमेंट का यही मतलब है। अगर आप देखेंगे तो primary contributes to 24%, secondary sector यानी कि manufacturing sector contributes to around sorry 15% and 61% contributes to in the services sector या tertiary sector of Bihar. This is important question. अभी जो एक handbook of statistics on Indian states आई है वो किसके द्वारा रिलीज किया गया है? तो वो आरबीआई के द्वारा रिलीज किया गया है। अगला क्वेश्चन आते हैं कि who which of the following is the regulator of securities market. Securities market का रेगुलेटर कौन है? तो काफ़ी सिंपल है, सेबी है, ये आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन आरबीआई से रिलेटेड है कि RBI has the right to transact government business of Union of India. ये तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सरकारी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जितना भी गवर्नमेंट ट्रांजैक्शन है, गवर्नमेंट बिजनेस है, वो कौन ट्रांजैक्शन करता है? आरबीआई करता है। स्टेट गवर्नमेंट ट्रांजैक्शंस कौन कैरी आउट करता है? आरबीआई करता है। किस एक्ट के अंदर वो करता है? आरबीआई एक्ट के अंदर, इसलिए ये भी सही हो गया। उसके बाद है governor of Sikkim and RBI have such an agreement. Sikkim का आरबीआई से ऐसा एग्रीमेंट क्यों रहेगा? स्टेट गवर्नमेंट का ऐसा एग्रीमेंट नहीं रहता है। जो मेजर एग्रीमेंट रहता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ ही रहता है। RBI can not manage the public डेब्ट, गलत है। RBI is managing the public डेब्ट। Rate of interest paid to the bank by RBI is known as. देखिए इसमें दो तीन कंसेप्ट है। इसमें है कि रेपो रेट क्या होता है, इसमें है कि रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, इसमें है कि बैंक रेट क्या होता है। ये सब जो बेसिक्स हैं ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। फिलहाल जो क्वेश्चन पूछ रहा है कि rate of interest paid to the banks by RBI, अगर आरबीआई बैंक को इंटरेस्ट पे कर रही है तो क्यों पे करेगी? क्योंकि वो बैंक्स जो हैं अपना पैसा आरबीआई में रखेंगे। अगर बैंक अपना पैसा आरबीआई में रखेंगे तो बैंक उन तो आरबीआई उनको इंटरेस्ट देगी। लेकिन अगर आर बैंक आरबीआई से लोन लेती है, अगर बैंक्स आरबीआई को इंटरेस्ट पे करते हैं, इस क्वेश्चन में क्या पूछा है? क्वेश्चन में पूछा है कि बैंक को आरबीआई पे करती है, लेकिन मैं पूछ रहा हूं कि अगर आरबीआई को बैंक पे करती है तो वो कौन से रेट के अंदर पे करती है? वो पे करती है रेपो रेट के अंदर। लेकिन वही अगर बैंक्स को आरबीआई पे करती है तो वो करती है रिवर्स रेपो रेट के अंदर, इसलिए इसका आंसर जो है वो रिवर्स रेपो रेट हो गया। India's rank gender gap report में क्या रैंक है इंडिया की? ये क्वेश्चन मोस्ट प्रोबेबल हो सकता है। इंडिया की रैंक जो है वो 135 है।
अब ये है कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जारी कौन करता है? ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जिसमें इंडिया की रैंकिंग कितनी है? You must not forget this is 135। 135 किसमें रैंकिंग है? ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में। इसको जारी कौन करती है? World economic forum. आते हैं अगले सवाल पे। अगला है कि who has recently been awarded the Gandhi Mandela award. Gandhi Mandela award किसको अवार्ड किया गया? इसका आंसर हो जाएगा दलाई लामा। अभी देख दलाई लामा जो है अभी बोधगया आए हुए हैं और ये जो हैं ये चौदहवें दलाई लामा हैं। इनको पीस प्राइज दिया गया था उन्नीस सौ नवासी में। उनको यूनिवर्सल एम्बेसडर ऑफ पीस कहा गया है। अब डिजिटल इंडिया वीक 2022 की थीम क्या है? ये काफ़ी फैक्चुअल है, करंट अफेयर रिलेटेड है। इसकी थीम है catalysing new India's decade. First Indian to win the Zurich Diamond League title. ऐसा कौन से इंडियन हैं जिन्होंने जूरिच डायमंड लीग टाइटल जीता है? तो वो कौन है? He is the Neeraj Chopra. Neeraj Chopra won the Zurich Diamond League title. ये आपको याद रखना है, करंट अफेयर का है, इंपॉर्टेंट है। Who among the following is honoured with the Mother Teresa Memorial Award? Mother Teresa Memorial Award से किसको नवाजा गया है? मदर टेरेसा अवार्ड जो है वो दिया मिर्जा को और अफरोज शाह को मिला है। जो दिया मिर्जा हैं वो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की नेशनल गुडविल एम्बेसडर हैं। याद रखिएगा, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की नेशनल गुडविल एम्बेसडर कौन है? दिया मिर्जा हैं और इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट अफरोज शाह हैं। इन दोनों को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड दिया गया है सोशल जस्टिस 2021 के लिए। ये अवार्ड कौन दिए थे कि किन्होंने दिया है? तो एक चीज़ फैक्ट भी यहाँ पर याद हो जाएगा कि महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? महाराष्ट्र के गवर्नर अभी श्री भगत सिंह कोश्यारी हैं, महाराष्ट्र के गवर्नर। इन्होंने अवार्ड किया है दोनों को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से। States which is having the highest number of Ramsar sites, Ramsar sites in India. अभी जब देखेंगे हमारे पास टोटल 75 रामसार साइट्स आ गए, तो अभी सवाल उठता है कि कौन सा ऐसा स्टेट है जिसमें सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ रामसार साइट्स हैं, तो वो है स्टेट ऑफ तमिलनाडु। अब एक सवाल और उठता है इसमें कि ऐसा कौन सा कंट्री है जिसके पास रामसार साइट सबसे ज़्यादा है, तो आप याद रखिएगा कि United Kingdom is the country which has the highest number of Ramsar sites, Ramsar sites in the world. अब रामसार साइट क्या है, कन्वेंशन क्या है, इससे रिलेटेड मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड क्या है, ये सब आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पे हमारे स्कोप के बाहर है। Who launch the e Amrit app? E Amrit app किसने लॉन्च किया? ई अमृत ऐप ने नीति आयोग ने लॉन्च किया। ई अमृत ऐप किसके लिए लॉन्च किया? इन्होंने लॉन्च किया ई व्हीकल से रिलेटेड था ये, उसके लिए लॉन्च किया, चार्जिंग के लिए, उनके बैटरी से रिलेटेड कुछ इसका कंसेप्ट है, उसके लिए इन्होंने ई अमृत ऐप को लॉन्च किया। Which is the first state in India to implement the system of ordering online maps of villages and towns. ये बहुत बढ़िया है कि जो विलेजेस और टाउन्स हैं उनके मैप को आप ऑनलाइन ही ऑर्डर कर सकते हैं। तो वो कौन सा स्टेट है? हमारा स्टेट ऑफ बिहार। हमारे स्टेट ऑफ बिहार ने ये सिस्टम डाला है, you can order maps of villages and towns online. और वो कौन सा मिनिस्ट्री के अंदर किया गया है? That is under the ministry of revenue and land reforms department. ठीक है, अब नॉर्थ इंडिया का पहला बायोटेक पार्क कहाँ बन रहा है? नॉर्थ इंडिया का पहला बायोटेक पार्क कहाँ बन रहा है? वो कठुआ में बन रहा है। कठुआ कहाँ है? कठुआ जम्मू एंड कश्मीर में है। अभी उसके लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा है। ठीक है, नॉर्थ इंडिया का फर्स्ट इंडस्ट्रियल बायोटेक पार्क जो है वो घट्टी में बना है। घट्टी कहाँ है? कठुआ के नज़दीक है। इंडिया का पहला विंड सोलर हाइब्रिड प्लांट कहाँ कमीशन हुआ है? इंडिया का first wind solar hybrid plant कहाँ कमीशन हुआ है? This has been commissioned in Jaisalmer. Jaisalmer कहाँ है? राजस्थान में है। वो क्या है? रेगिस्तानी इलाका है। Indian women's team won first gold medal in Commonwealth Games 2022 in which sports? आपको पता होना चाहिए कि Indian women's team won first gold, gold medal in Commonwealth Games 2022 in lawn balls. अगला सवाल है कि who among the following has been given the title of World Games Athlete of the Year 2021? तो इसका आंसर है पी आर श्रीजेश। पी आर श्रीजेश को क्या है ये इन्होंने he has won the World Games Athlete of the Year award for 2021। अगला क्वेश्चन है कि in which state India's first geo park को जो है वो कंस्ट्रक्ट हो रहा है? तो इंडिया का फर्स्ट जियो पार्क कहाँ कंस्ट्रक्ट हो रहा है? इंडिया का फर्स्ट जियो पार्क कंस्ट्रक्ट हो रहा है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में कौन सी जगह है? मध्य प्रदेश में जगह है जबलपुर डिस्ट्रिक्ट। अब पूछेगा कि जियो पार्क है क्या? तो जियो पार्क एक यूनिफाइड एरिया है जो protection and use of geological heritage in a sustainable manner को इंश्योर करता है। अभी बताइए कौन सा फर्स्ट कंट्री है who has become the first country to play 1000 ODIs in the international cricket? तो it is that country is India. Recently, Alexander Van der Bellen has been elected as the president of which country? He has been elected for the president of Austria. In which state India's first forest university will be established? अगर देखेंगे फर्स्ट फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी कहाँ एस्टेब्लिश होगी? फर्स्ट फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी तेलंगाना में एस्टेब्लिश होगी। ठीक है, ग्लोबली देखें तो ये तीसरा फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी होगा। पहला फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी रशिया में, दूसरा चाइना में और तीसरा इंडिया में। नागोर्नो कराबाख रीजन काफ़ी फेमस था पिछले दिनों। ये इसके जो, इसका जो कॉन्फ्लिक्ट का कॉज है बिटवीन द टू कंट्रीज क्या है? ये जो नागोर्नो कराबाख है ये एक पर्टिकुलर रीजन है अर्मेनिया और अजरबैजान में, ठीक है, उससे रिलेटेड कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है। Which is the best city in India according to the Time Out 2022 index? अगर बेस्ट सिटी की बात करें तो बेस्ट सिटी इज मुंबई।
Commonwealth Games 2026 will be held at which of the following places. 2026 का जो कॉमनवेल्थ गेम होगा, अब याद रखिएगा कि that will be held in Victoria in Australia Australia. इसमें इंपॉर्टेंट है कि बाईसवां जो हुआ था कॉमनवेल्थ गेम्स वो बर्मिंघम में हुआ था, जो कि इंग्लैंड में है। हमने इसके लिए काफ़ी एलोबरेट में एक वीडियो में सारा कुछ डिस्कस किया है। Which district of India Bihar has been announced to build the state's first textile Mitra park? पहला जो टेक्सटाइल मित्र पार्क है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में बनने का अनाउंस हुआ है? तो this that has been announce in West Champaran. West Champaran में कहाँ पे? वाल्मीकि नगर में। Padmashri Ramchandra Manjhi has passed away. He belongs to which language folk dance and theatre? Padmashri Ramchandra Manjhi जो है वो भोजपुरी के फोक डांस थिएटर में इंटरेस्ट रखते थे। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है कि who has been appointed as the brand ambassador for the promotion of khadi handicrafts and handloom products of Bihar. तो मैथिली ठाकुर हैं। मैथिली ठाकुर जो मैथिली भोजपुरी सिंगर हैं, उनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है for promotion of khadi handicrafts and handloom products of Bihar. अभी बिहार के इंडस्ट्री मिनिस्टर कौन है? He is Sameer Kumar Mahaseth. अब अगला क्वेश्चन है कि Athletics Federation of India is organising thirty third East Zone Junior Athletics Championship. ये कहाँ कराया जा रहा है? ये कराया जा रहा है पटना में। In which city of Bihar's first metropolitan surveillance unit will be set up for the immediate detection and prevention of disease? Patna में सेट किया जाएगा वो, ठीक है। Monitoring of which of the following has been started in Bihar with the Best Plus app. Best Plus app किससे होता है? गवर्नमेंट स्कूल के ट्रैकिंग सिस्टम के लिए है। गवर्नमेंट स्कूल को ट्रैक किया जाता है उसमें, गवर्नमेंट स्कूल की जो भी योजनाएं हैं, उसके जो भी ऑफिसर्स हैं, जो भी स्टूडेंट का है, वो सब ट्रैकिंग उसमें रहता है। What amount has been approved by the Bihar cabinet for the families affected by liquor ban? Liquor ban से जो फैमिलीज अफेक्ट हुई हैं उनको बिहार कैबिनेट ने एक लाख रुपए का अनुदान अनाउंस किया है। एक लाख जो है वो फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाएगा जो कि पुअर फैमिलीज थे involve in trade of liquor और toddy to ensure that thorough implementation of the prohibition law is there. Which is the first state in India to prepare road map on menstrual hygiene? Menstrual hygiene पे रोड मैप प्रिपेयर करने वाला पहला स्टेट कौन है? वो हमारा स्टेट ऑफ बिहार है। The nurse from Bihar who got the Florence Nightingale award मिला जिनको, वो कौन है? ऐसी नर्स कौन है बिहार से जिनको फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड मिला? तो उस नर्स का नाम है सबरून खातून एंड नाजिया प्रवीण। उनको कौन सा अवार्ड मिला? फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड मिला। आगे जो है दस क्वेश्चन गणित के हैं।
आप डाउनलोड कर लीजिए, इनको सॉल्व करिए और इस तरह के क्वेश्चंस के डिटेल वीडियो हम लोग लाएंगे और इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मैथ को इतना डिटेल में बताने का कोई मतलब नहीं है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। ज़रूर टेस्ट दीजिए, अगर आपने नहीं दिया है अभी तक, अपीयर नहीं किया है तो ज़रूर दीजिए। और ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।